अध्याय दस महाप्रभु का जगन्नाथपुरी लौट आना। जब श्री chaitanya mahaprabhu दक्षिण भारत की यात्रा पर थे, तब सार्वभौम भट्टाचार्य ने राजा प्रतापरुद्र से बहुत बातें की। जब महाराज प्रतापरुद्र ने भट्टाचार्य से यह प्रार्थना की कि वे महाप्रभु से उनकी भेंट करा दें, तो भट्टाचार्य ने आश्वासन दिया कि दक्षिण भारत से महाप्रभु के लौटते ही वे ऐसा करने की चेष्टा करेंगे। जगन्नाथपुरी लौटने पर महाप्रभु काशी मिश्र के घर रहे। सार्वभौम भट्टाचार्य ने महाप्रभु के लौट आने पर अनेक वैष्णवों का उनसे परिचय कराया। रामानंद राय के पिता भवानंद राय ने अपने दूसरे पुत्र वाणीनाथ पटनायक को महाप्रभु की सेवा में भेंट कर दिया। श्री chaitanya mahaprabhu ने अपने संगियों से भट्ट थारियों की संगति के द्वारा कृष्णदास के दूषित होने की बात बतलाई और उसे निकाल देने का प्रस्ताव रखा। नित्यानंद प्रभु ने कृष्णदास को बंगाल भेज दिया, जिससे वह जाकर नवद्वीप के भक्तों को महाप्रभु के जगन्नाथपुरी लौट आने का समाचार दे। इस तरह नवद्वीप के सारे भक्त जगन्नाथपुरी आने की व्यवस्था करने लगे। उस समय परमानंदपुरी नवद्वीप में थे। वे महाप्रभु के लौटने का समाचार पाकर अपने साथ कमलाकांत नामक एक ब्राह्मण को लेकर तुरंत ही जगन्नाथपुरी के लिए चल पड़े। नवद्वीप के एक निवासी ने, जिनका नाम पुरुषोत्तम भट्टाचार्य था, वाराणसी में शिक्षा प्राप्त की थी। उन्होंने चैतन्यानंद से संन्यास ग्रहण किया था, किंतु अपना नाम स्वरूप रखा था। अब वे श्री chaitanya mahaprabhu के चरण कमलों की शरण में आए। श्री ईश्वरपुरी के तिरोधान के बाद उनका शिष्य गोविंद अपने गुरु की आज्ञानुसार chaitanya mahaprabhu की सेवा करने गया। केशव भारती से संबंध होने के कारण ब्रह्मानंद भारती पाँच हजार उन्यासी का भी श्री chaitanya mahaprabhu ने आदर सहित स्वागत किया। जगन्नाथपुरी आने पर महाप्रभु ने उन्हें मृगचर्म न पहनने का परामर्श दिया। जब ब्रह्मानंद ने महाप्रभु को ठीक से समझ लिया तो उन्होंने उन्हें साक्षात कृष्ण के रूप में स्वीकार कर लिया। किंतु जब सार्वभौम भट्टाचार्य ने महाप्रभु को कृष्ण कहकर संबोधित किया तो महाप्रभु ने तुरंत इसका विरोध किया। तभी काशीश्वर गोस्वामी भी महाप्रभु से भेंट करने आए। इस अध्याय में chaitanya mahaprabhu का दर्शन करने के लिए भक्तगण विभिन्न स्थानों से आते हैं और वे भक्तगण उन नदियों के समान हैं जो अनेक स्थानों से बहकर समुद्र में जा मिलती हैं। ऊद नट रटगोन खजलत यूरोश्रम त्यों एर्नाम्भुएड आठ विदंशपांशेष म्रान छक बमाना शीर्षब शून्यतम बंदे गौर जल्दम स्वस्य ग्रोदर्शनामृत विच्छेदाग्रह मलान भक्त शस्यान्य जीवयत। एक अनुवाद में उन श्री chaitanya mahaprabhu को सादर नमस्कार करता हूँ, जो वर्षा की कमी से कष्ट पा रहे भक्तरूपी धान्य के खेतों में जल बरसाने वाले बादल की तरह हैं। श्री chaitanya mahaprabhu का वियोग सूखे की तरह है, किंतु जब महाप्रभु लौटते हैं तो उनकी उपस्थिति उस अमृत वर्षा की तरह है जो सूखते हुए अनाज पर बरसकर उसे नष्ट होने से बचा लेती है। छम्म छात्र ली दयछना छात्र निछाम्बन्ना उत्मृतिच ए पांच नच ऊन टमीव छक युत बानवे। जय जय श्री चैतन्य जय नित्यानंद जयाद्वैत चंद्र जय गौर भक्त वृंद। दो। अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu की जय हो, श्री नित्यानंद प्रभु की जय हो, अद्वैत आचार्य की जय हो तथा भगवान चैतन्य के समस्त भक्तों की जय हो।
शूर्ध्व गत भषंधडु छनीना एक रिटन। खरजांचकच जरांझा ओव ट्वानांडेन जामवच्छोटी सात पूर्व श्रबे महाप्रभु चलीला दक्षिणे। प्रतापरुद्र राजा तबे बोलायल सार्वभौमे तीन अनुवाद जब श्री chaitanya mahaprabhu दक्षिण भारत के लिए चल पड़े, तब राजा प्रतापरुद्र ने सार्वभौम भट्टाचार्य को अपने महल में बुलाया। वनिच जांगन फिन कंथ्री मकांत भशतंडुद वांची ओव शुचटिल दाशट्य एट वसीते आसन दिल करी, नमस्कारे। महाप्रभुर वार्ता तबे पुछिल ताहारे चार अनुवाद जब सार्वभौम भट्टाचार्य राजा से मिले तो राजा ने उन्हें सम्मानपूर्वक आसन प्रदान किया और श्री chaitanya mahaprabhu का समाचार पूछा। जुनीनांच टडाम्भात घटत धगबशंखन जो फिडेटच जानशना टडैश भश कृष्भग सात शून्यलार तोमार घरे एक महाशय। गौड़ हईते आयला तेहो महाकृपा में पांच अनुवाद राजा ने भट्टाचार्य से कहा, मैंने सुना है कि बंगाल से एक महापुरुष आए हैं जो आपके घर ठहरे हैं। मैंने ये भी सुना है कि वे अत्यंत कृपालु हैं। आठ डांगांत तव वचु कुशो हेकला कटच जर्व झन कुशा कबरी कब्रांच टमांट दिशांस एनन सात तुम्हारे बहु कृपा कैला कहे सर्वजन। कृपा करी कराह मोरे ताहार दर्शन छह अनुवाद मैंने ये भी सुना है कि इस महापुरुष ने आप पर महती कृपा की है। जो भी हो, विभिन्न लोगों से मैं यही सुन रहा हूँ। अब आप कृपा करके मेरी उनसे भेंट कराकर मुझे कृतार्थ करें। डर कटई तत्खचनिनो जब जछा छम्मा डांस पर्णन टछाम्भा घन ना झज। एक भट्ट कहे, ग्रे शुनिला सब सत्य है, तार दर्शन तोमार घटन ना है साथ। अनुवाद भट्टाचार्य ने उत्तर दिया, आपने जो कुछ भी सुना है वह सत्य है, किंतु जहां तक भेंट करने की बात है उसका प्रबंध कर पाना अत्यंत कठिन है। विश्वक मन्नानमी डट्रश बटन निर्कटिन खचुंच नो कटवन टोंटश ग्रांज फतनंदन सत्तर विरक्त सन्यासी तेहो रहें निर्जने स्वप्ने ना करें तेहो राज दर्शने आठ अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu सन्यासी हैं और सांसारिक मामलों से अत्यधिक विरक्त हैं। वे निर्जन स्थान में ठहरते हैं और सपने में भी किसी राजा से भेंट नहीं करते। उशाम्बी थनकान टछाम्बा कवाडे छांग पतन जन थडी कवनीना टटश पकड़ने भेमन सात तथापि प्रकारे तुमा कराइटाम दर्शन संप्रति करीला तेहो दक्षिण गमन नौ अनुवाद इतने पर भी मैं आपकी भेंट कराने का प्रयास करता, किंतु वे हाल ही में दक्षिण भारत के भ्रमण पर गए हैं। जरांच कट छनांत छाफी टकटन उस कटई भषाच्छस डे अक नौला पचास राजा कहे, जगन्नाथ छाड़ी केने गेला। भट्ट कहे, महांत एट एक लीला दस अनुवाद राजा ने पूछा, उन्होंने जगन्नाथपुरी को क्यों छोड़ा? भट्टाचार्य ने उत्तर दिया, महापुरुषों की लीलाएं ही ऐसी हैं। जीव शविब कवनिच कत शीश बग्न जे छटन निछांग्रिश मांस जागरिक ऊझम शून्य शून्य तीरथ पवित्र करिते करे तीरथ भ्रमण सड़ छले निस्तार्य सांसारिक जन ग्यारह अनुवाद बड़े बड़े संत तीर्थस्थानों को पवित्र बनाने के लिए उनकी यात्रा करते हैं। इसीलिए chaitanya mahaprabhu अनेक तीर्थों का भ्रमण कर रहे हैं और अनेकानेक बद्धजीवों का उद्धार कर रहे हैं।
उवदिशा छाश्वजांडी धी दौछा चार अग्नि विद्या दीति कुर्वी दोथीनी ब्रांच चार थन भरश दचरिछा बावन भवविधा भागवतास तीर्थी भूता स्वयं विभो तीर्थी कुर्वती तीर्थानी स्वातस्थेंगदा भूता बारह। अनुवाद, आप जैसे संत पुरुष साक्षात तीर्थ हैं। वे अपनी शुद्धता के कारण भगवान चिरंतन संगी हैं, अतः वे तीर्थों को भी शुद्ध कर सकते हैं। तात्पर्य ये श्लोक श्रीमद्भागवत एक दशमलव एक तीन दशमलव एक शून्य का है, जिसे महाराज युधिष्ठिर ने विदुर से कहा था और यह आदिलीला एक दशमलव छह तीन में भी आया है। त्वकटवन आई एक अंक चद्धाम मिकन दंशफीव मटशन शंचल जश्न शून्य सात वैष्णवेर एड है एक स्वभाव निश्चल तेहो जीव नहन हन स्वतंत्र ईश्वर तेरा। अनुवाद, वैष्णव तीर्थ स्थानों की यात्रा उन्हें पवित्र बनाने तथा पतित बद्ध जीवों का उद्धार करने के लिए करता है। यह वैष्णवों का कर्तव्य है। वास्तव में श्री chaitanya mahaprabhu जीव नहीं, अपितु साक्षात पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हैं। फलस्वरूप वे पुनर्तः स्वतंत्र नियंता हैं, फिर भी भक्त रूप में वे भक्त के कार्य करते हैं। तात्पर्य श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर इंगित करते हैं कि तीर्थ स्थानों में ऐसे अनेक स्थायी निवासी होते हैं जो तीर्थ स्थानों में रहने के विधि विधानों का ठीक से पालन नहीं करते, इसलिए महान भक्तों को उनका उद्धार करने के लिए इन स्थानों में जाना पड़ता है। यही वैष्णव का कार्य है। वैष्णव दूसरों को भौतिकता में ग्रस्त देखकर दुखी होता है। यद्यपि श्री chaitanya mahaprabhu समस्त वैष्णवों के आराध्य देव हैं, पूर्ण तथा स्वतंत्र पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हैं, फिर भी वैष्णवों के कार्यकलापों की शिक्षा उन्हीं की दी हुई है। वे पूर्ण, शुद्धो नित्यमुक्त अर्थात पूर्ण, पूर्णतया शुद्ध तथा सनातन रूप से मुक्त हैं। वे सनातन हैं क्योंकि उनका न तो आदि है और न अंत। ब्रांझा कट आठ छाट वोती गांष्टियू टक्टन फिल शान ऋषधि गद कबरी टक्टन ना जांधिटन शून्य आठ। रांझा कहे तारे तुम्ही ग्राइते केने दिले पाए पड़ी ग्रल करी केने ना राखिले। चौदह। अनुवाद ये सुनकर राजा ने कहा, आपने उन्हें क्यों जाने दिया? आपने उनके चरण कमलों पर गिरकर उन्हें यहीं क्यों नहीं रखा? उसेरिय कटई डटिश अग्निश कैशव छल मांक्रांजयक्रिक टऊश मटर शत छलन पाँच सौ अठहत्तर। भट्टाचार्य कहे, तेहो स्वयं ईश्वर स्वतंत्र साक्षात श्री कृष्ण तेहो नहे पर तंत्र। पंद्रह। अनुवाद सार्वभौम भट्टाचार्य ने उत्तर दिया, श्री chaitanya mahaprabhu स्वयं पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हैं और वे पूर्ण तथा स्वतंत्र हैं। साक्षात भगवान श्री कृष्ण होने के कारण वे किसी पर आश्रित नहीं हैं। उषाशी ब्रांधिटच डांट वर गडु एक जयश्रंत्यव अजत हेष्छा जराथिटच मातृनु शून्य सात। तथापि राखिते तारे बहु ग्रल कैलूं ईश्वरे स्वतंत्र इच्छा राखिते नारियों। सोलह। अनुवाद फिर भीम ने उन्हें यहाँ रखने के लिए बहुत प्रयत्न किया, किंतु वे परम भगवान तथा पूर्णतया स्वतंत्र हैं, अतः मैं इसमें सफल नहीं हो सका। ज्ञात कटई छचे जुभी विच गिट्टाग्नि जुभी डांट कुछ कच छाटट जऊ गभान्नी शून्य एक। राजा कहे, भट्ट तुम्ही विज्ञ शिरोमणि तुम्ही तारे कृष्ण कह ताते सत्य मानी। सत्रह। अनुवाद राजा ने कहा, हे भट्टाचार्य, मैं जिन्हें जानता हूँ उनमें से आप सर्वाधिक विद्वान तथा अनुभवी व्यक्ति हैं।
अतएव जब आप श्री chaitanya mahaprabhu को भगवान कृष्ण कहते हैं तो मैं इसको सत्य के रूप में स्वीकार करता हूँ। तात्पर्य आध्यात्मिक विज्ञान में आगे बढ़ने का यही उपाय है। आचार्य या प्रामाणिक गुरु के शब्दों को स्वीकार करना चाहिए, जिससे आध्यात्मिक प्रगति का मार्ग साफ हो सके। यही सफलता का रहस्य है। हाँ, मनुष्य का मार्गदर्शक ऐसा आध्यात्मिक गुरु होना चाहिए जो पूर्ववर्ती आचार्य के आदेशों का बिना विचलित हुए दृढ़ता से पालन करने वाला हो। गुरु जो भी कहे उसे शिष्य को स्वीकार करना चाहिए, तभी सफलता निश्चित होती है। यही वैदिक पद्धति है। सार्वभौम भट्टाचार्य एक ब्राह्मण एवं स्वरूप सिद्ध व्यक्ति थे, जबकि प्रतापरुद्र एक क्षत्रिय थे। क्षत्रिय राजा विद्वान ब्राह्मणों एवं संत पुरुषों के आदेशों का पालन श्रद्धापूर्वक किया करते थे और इस तरह वे अपने देश का शासन चलाते थे। इसी प्रकार वैश्य राजा के आदेशों का पालन करते थे और शूद्र इन तीन उच्चतर जातियों की सेवा करते थे। इस प्रकार ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र आपस में मिलजुल कर रहते थे और अपने नियत कर्मों का पालन करते थे। फलस्वरूप समाज में शांति थी और लोग कृष्ण भावनामृत के कर्तव्यों को पूरा करने में समर्थ थे। फलत वे इस जीवन में सुखी थे और भगवत धाम वापस जाने में सक्षम थे। शुनऋषि डंडे छीप टस्टल जानशंधन अकवानस्टर्नशी कमनी जकून बख्शनन शून्य सात पुनर्पी यहाँ तार हेले आगमन। एक बार देखी करी सफल नयन अठारह अनुवाद। श्री chaitanya mahaprabhu जब पुनः यहाँ आए तो मैं अपने नेत्रों को सफल बनाने के लिए उनका एक बार दर्शन करना चाहता हूँ। उजोएश गए कटिश टछटिश जाम्भित जन कांटन बस्टिड ऊँटवे चार का झान छाष्टिस विज्वन न शून्य चार सात भट्टाचार्य कहे तेहो आसिबे अल्पकाले रहते तारे एक स्थान चाहिए विरले उन्नीस। अनुवाद सार्वभौम भट्टाचार्य ने उत्तर दिया, श्री chaitanya mahaprabhu शीघ्र ही लौट आएंगे। मैं उनके लिए एक उत्तम स्थान चाहता हूँ जो एकांत तथा शांत हो। डीनकुतनिक जांच शचित निर्दतिन तीन भच निर्नग्न कत्री टलुशर अखांटन बीस ठाकुरेर निकट आर हरबे निर्जने एमत निर्णय करी दे एक स्थाने बीस अनुवाद। श्री chaitanya mahaprabhu का निवास स्थान एकांत में हो तथा जगन्नाथ मंदिर के निकट भी। आप इस प्रस्ताव पर विचार करें और उनके लिए एक अच्छा सा स्थान दें। ब्रांझर कटच थदच काम्बी मिथेत छवन डीकुत्ता निकै छह शंग्यम मिर्कम नौ सौ बीस राजा कहे ऐचे काशी मिश्रे भवन ठाकुरेर निकट है परम निर्जन इक्कीस अनुवाद राजा ने उत्तर दिया, आप जैसा चाहते हैं काशी मिश्र का घर वैसा ही है। वो मंदिर के निकट है और अत्यंत निर्जन तथा शांत भी है। सात की ब्रांझत बट जक्षिच इच्छा उछश्लीषार्य कानी भित कशनी जानशिजवा उनतीस एत कही राजा रहे उत्कंठित था। भट्टाचार्य काशी मिश्रे कहिल आसिया बाईस अनुवाद ये कहकर राजा महाप्रभु के पुनरागमन के लिए अत्यंत आतुर हो उठे। तब सार्वभौम भट्टाचार्य काशी मिश्र के घर राजा की इच्छा बतलाने गए। कांगड़ी शिल कटय जाम भी वजदाम भवान गात्र बेदश शथु शोटछता षट झावशोन नौ सौ सत्ताईस काशी मिंश कहे आमी बड़ भाग्यवान मोर गृहे प्रभु पादे हजने अवस्थान तेईस अनुवाद जब काशी मिश्र ने ये प्रस्ताव सुना तो उन्होंने कहा, मैं परम भाग्यवान की समस्त प्रभुओं के स्वामी श्री chaitanya mahaprabhu मेरे घर पर ठहरेंगे। तात्पर्य इस श्लोक में श्री chaitanya mahaprabhu के लिए प्रयुक्त प्रभुपाद शब्द महत्वपूर्ण है।
इस संबंध में श्रील भक्तिसिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद की टीका है। श्री chaitanya mahaprabhu स्वयं पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण हैं और उनके सारे दास उन्हें प्रभुपाद कहते हैं। इसका अर्थ यह है कि उनके चरण कमलों में शरण लेने वाले अनेक प्रभु हैं। शुद्ध वैष्णव को प्रभु कहा जाता है और वैष्णवों में ये संबोधन शिष्टाचार के रूप में प्रयुक्त होता है। जब बहुत से प्रभु किसी अन्य प्रभु के चरण कमलों की शरण लेते हैं, तब प्रभुपाद संबोधन का प्रयोग किया जाता है। श्री नित्यानंद प्रभु तथा श्री अद्वैत प्रभु भी प्रभुपाद कहलाते हैं। श्री chaitanya mahaprabhu, श्री अद्वैत प्रभु तथा श्री नित्यानंद प्रभु ये सभी विष्णु वतः अतएव सारे जीव उनके चरण कमलों की शरण में हैं। भगवान विष्णु हर एक के शाश्वत प्रभु हैं और भगवान विष्णु का प्रतिनिधि भगवान का विश्वासपात्र दास होता है। ऐसा व्यक्ति नए वैष्णवों के लिए गुरु का कर्तव्य निभाता है, अतएव गुरु श्री कृष्ण चैतन्य या भगवान विष्णु के समान ही आदरणीय होता है। इसीलिए गुरु को सैंतीस विष्णुपाद या प्रभुपाद कहा जाता है। आचार्य अर्थात गुरु का आदर सामान्यतया अन्य लोगों द्वारा श्रीपाद के रूप में किया जाता है और दीक्षित वैष्णव को प्रभु कहकर संबोधित किया जाता है। प्रभु, प्रभुपाद तथा विष्णुपाद का वर्णन श्रीमद् भागवत, श्री Chaitanya Charitamrita तथा श्री चैतन्य भागवत जैसे प्रामाणिक शास्त्रों में मिलता है। इस संबंध में ये शारद अनन्य भक्तों द्वारा स्वीकृत प्रमाणों को प्रस्तुत करते हैं। प्राकृत सहजीय वैष्णव तक कहलाने के पात्र नहीं होते। वे सोचते हैं कि केवल गोस्वामी जाति के लोगों को ही प्रभुपाद कहना चाहिए। ऐसे अज्ञानी सहजीय अपने आप को वैष्णव दास अनुदास कहते हैं, किंतु वे शुद्ध वैष्णव को प्रभुपाद कहने के विरोधी होते हैं। दूसरे शब्दों में, वे प्रभुपाद कहलाने वाले प्रामाणिक गुरु से ईर्ष्या करते हैं। इस तरह वे गुरु को सामान्य मनुष्य या किसी जाति विशेष का सदस्य मानने के कारण अपराध के भागी बनते हैं। श्रील भक्तिसिद्धांत सरस्वती ठाकुर ऐसे सहजियों को सर्वाधिक अभागा बतलाते हैं, जो अपनी भ्रांत धारणाओं के कारण नरक को जाते हैं। अहम शुक्त्यांदिश वांजी यच छत्म थेडुटिक शिनिज जवांग छेक शिडभन चौवालीस एड मत पुरुषोत्तम वासी ग्रजन प्रभु के मिलिते सबार उत्कंठित मन चौबीस। अनुवाद इस तरह जगन्नाथपुरी अर्थात पुरुषोत्तम के सारे निवासी श्री chaitanya mahaprabhu से फिर से भेंट करने के लिए परम उत्सुक हो गए। जग तिलाटकिन जक्षा यट झवेउनानफिन भशंत एकरिन दंशच उवशी जानदिन सत्ताईस सर्वलोके उत्कंठागंडे अत्यंत बारील। महाप्रभु दक्षिण हेते तबही आयल पच्चीस अनुवाद जब जगन्नाथपुरी के सारे निवासी पुनः महाप्रभु से भेंट करने के लिए अत्यंत उत्सुक हो गए, तभी महाप्रभु दक्षिण भारत से लौट आए। रुनी जाननंतित ठेशल मवाकात मन जट जांजी जावचोटम देकल मिटवेन सैंतालीस शुनी आनंदित हेल सबाकार मन। सबे आसी सार्वभौमिक कईल निवेदन 26 अनुवाद महाप्रभु की वापसी के बारे में सुनकर सभी लोग अत्यंत प्रसन्न हुए और वे सभी लोग सार्वभौम भट्टाचार्य के पास जाकर इस प्रकार बोले।
थंडुव जशी जाम्बा भवात कजाई शिन्नम यूरो डांगांग थमांटन शो थधुस छन्नब इक्कीस प्रभुर सहित आमा सबार करा मिलन। तोमार प्रसादे पाए प्रभुर चरण सत्ताईस अनुवाद, कृपा करके श्री chaitanya mahaprabhu के साथ हमारी भेंट कराने की व्यवस्था कर दें। आपकी कृपा के बल पर ही हमें महाप्रभु के चरण कमलों की शरण प्राप्त हो सकती है। उडोष्ट कटे कानी कांशरी मिथेत घट थंडू गडेटवन छांडी शिनाव जवार्त नब्बे भट्टाचार्य कहे काली काशी मिश्रे घरे प्रभु ब्राइबेन ताहा मिलाब सबारे अट्ठाईस अनुवाद भट्टाचार्य ने लोगों से कहा, महाप्रभु कल काशी मिश्र के घर पर होंगे, तभी मैं आप लोगों की उनसे मिलने की व्यवस्था करूंगा। जांग फिन मशंथेदु छशेष्टयतन मतन उयुमांश पन्नन एक मशा वद सैंतालीस आठ दिन महाप्रभु भट्टाचार्य सज्जे जगन्नाथ दर्शन कईल महारड़े उनतीस। अनुवाद अगले दिन श्री chaitanya mahaprabhu आ गए और वे बड़े ही उत्साहपूर्वक सार्वभौम भट्टाचार्य के साथ भगवान जगन्नाथ के मंदिर में दर्शन करने गए। भशा थजान छिगना छाड़े शेनीना टलविक शान भदात मवाकांठ एकल जांगिन्नन सत्तर महापदरियसा तदा मिलिला सेवकगण। महाप्रभु सबाकारे कईल आलिड्रन तीस अनुवाद भगवान जगन्नाथ के सारे सेवकों ने chaitanya mahaprabhu को भगवान का प्रसाद लाकर दिया। तब बदले में chaitanya mahaprabhu ने उन सबका आलिंगन किया। जर्जन कबनी भशतन फन्ना वांष्टित उडोर्य जामिन डांट काम बिल घटत्व सात सौ सत्तावन। दर्शन करी महाप्रभु चलिला बाहिरे। भट्टाचार्य आनल तारे काशी मिश्र घरे इकतीस अनुवाद भगवान जगन्नाथ का दर्शन करने के बाद श्री chaitanya mahaprabhu मंदिर से बाहर आ गए। फिर भट्टाचार्य उन्हें काशी मिश्र के घर ले गए। काम्बरी भिथे जाम्भी शफिन शंडव छत्तिन भुरनश्ची जांजा डट टेकल मिटविंटन उन्यासी काशी मिश्र आसी पड़ील प्रभुर चरणे। गृह सहित आत्मा तारे कईल निवेदने बत्तीस अनुवाद जब श्री chaitanya mahaprabhu काशी मिश्र के घर आए तो वे तुरंत उनके चरण कमलों पर गिर पड़े और उन्होंने स्वयं को तथा अपने सारे घर बार को उनकी शरण में दे दिया। थैडु छरूज मूर्छी डींटफ्टर थांडल जांडा जानकबरी छादव जान्निनन टेकल सतहत्तर प्रभु चतुर्भुज मूर्ति तौरे देखायल। आत्मसात करी तारे आलिरनन कईल तैंतीस अनुवाद तब महाप्रभु ने काशी मिश्र को अपना चतुर्भुज स्वरूप दिखलाया। महाप्रभु ने उसकी सेवा स्वीकार की और उसे गले लगाया। उदय बशांथचु छांशी वमना जांजटिन द्रेशिटिक वभिला मिछानना नान्नी छक्त भेन अठहत्तर। तबे महाप्रभु ताहा वसीला आसने चदिके वसीला नित्यानंदादि भक्त गणे तीन सौ इकतालीस। अनुवाद तब श्री chaitanya mahaprabhu अपने लिए तैयार किए गए आसन पर बैठ गए और नित्यानंद प्रभु समेत सारे भक्तगण उनके चारों ओर बैठ गए। जुची दुशनाटर्षि शंडु वांजांग मश्यान आठ यहे वांगांग झग थैद मर्व मर्भाधान सतहत्तर सुखी हेला देखी प्रभु वासार संस्थान। ग्रेड वासाय है प्रभुर सर्व समाधान पैंतीस अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu अपने निवास स्थान को देखकर अत्यंत प्रसन्न हुए, जिसमें उनकी सारी आवश्यकताओं को पूरा करने का ध्यान रखा गया था। जौचोम कटिच थंडू त्याग यांगात बासा जुदी जज्जी कांस कब कांगी भिटलत जाम्बो सतहत्तर सार्वभौम कहे प्रभु द्रोग्य तोमार वासा।
तुम्ही अर्जीकार कर, काशी मिश्रे आशा छत्तीस अनुवाद सार्वभौम भट्टाचार्य ने कहा, ये स्थान आपके अनुकूल है, कृपया इसे स्वीकार करें, ऐसी काशी मिश्र की आशा है। थैंडू कटच थड़े टर्चर टछाम्भा मवाकांत आठ यडे जुमी कच टमड़े जग जांगांत इकहत्तर प्रभु कहे, एर देह तोमा सबाकार ग्रेड तुमी कह सेर सम्मत आमार सैंतीस अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने कहा, यह मेरा शरीर आप सबका है, अतएव आप लोग जो भी कहेंगे वह मुझे स्वीकार है। उदय जानवछोम थंडू एक तीन शॉर्ट वी भिनांडेटच नानशिना जब श्रिक्त्यांडब वांजी सतहत्तर तबे सार्वभौम प्रभुर दक्षिण पाश्चे वसी मिलाइते लागला सब पुरुषोत्तम वासी अड़तीस अनुवाद इसके बाद सार्वभौम भट्टाचार्य महाप्रभु की दाहिनी ओर बैठकर पुरुषोत्तम अर्थात जगन्नाथपुरी के सारे निवासियों का परिचय कराने लगे। अंडे जब टनाक थन देवटम नौनांटल एन कृष्ण शर और गंचू मदव टछाम्भा भिनिवाट सतहत्तर एर सब लोक प्रभु वैसे नीलाचले उत्कंठित हजाछे सबे तोमा मिलिबारे उनतालीस। अनुवाद भट्टाचार्य ने कहा, हे प्रभु, ये नीलाचल के सारे निवासी आपसे मिलने के लिए अत्यंत उत्सुक रहे हैं। जुबिच छाछक ट्यटच कटन शंशन कांग्र छटच अंडे जव भट्ट कबर झड़ीकांत अस्सी त्रिशित चातक ग्रेछे करे हाहाकार तैछे एट सब सबे कर अर्जीकार चालीस अनुवाद आपकी अनुपस्थिति में ये सारे लोग प्यासे चातकों की तरह निराश होकर रोदन कर रहे थे, कृपया इन्हें अपनी शरण में लें। छहमनांत टमवक अंडे मान छानाइन झनवमदन कट थंडुन ली अन्यन टमवन आठ सौ पचानवे जगन्नाथ सेवक एड नाम जनार्दन अनवसरे करे प्रभुर श्री अड़सेवन इकतालीस अनुवाद सार्वभौम भट्टाचार्य ने सर्वप्रथम जनार्दन का परिचय देते हुए कहा, ये भगवान जगन्नाथ का सेवक जनार्दन है। ये भगवान की तब सेवा करता है जब उनके दिव्य शरीर को नया बनाया जाता है। तात्पर्य स्नान यात्रा उत्सव के बाद अनवसर के समय भगवान जगन्नाथ पंद्रह दिनों तक मंदिर से अनुपस्थित रहते हैं, जिससे उनको नया बनाया जा सके। ऐसा प्रतिवर्ष होता है। श्री chaitanya mahaprabhu से जिस जनार्दन का परिचय कराया जा रहा था, वो उस समय यही सेवा कर रहा था। भगवान जगन्नाथ के श्रृंगार को नवयौवन भी कहा जाता है, जिससे ये सूचित होता है कि जगन्नाथ अर्चाविग्रह को पुनः यौवन प्रदान किया जाता है। कुझातम माम चार जुवर्ण त्वच शांत्री शिथि भांशंडी नांश ठडे निष्णांधिकांग्री नवासी कृष्णदास नाम एड सुवर्ण वेतधारी शिखित महाती नाम एड लिखनाधिकारी बयालीस अनुवाद सार्वभौम भट्टाचार्य ने बतलाया, ये कृष्णदास है जो सोने का एक दंड लिए रहता है और यह है शिरित माहिती जो लेखन अधिकारी है। तात्पर्य लेखन अधिकारी देउलकरण पद प्राप्त कर्मचारी भी कहलाता है। वो विशेष रूप से मादला पांजी नामक कैलेंडर अर्थात पंजी लिखने के लिए नियुक्त किया जाता है। थम मेरे दंत त्वकफ थंधान झामराक्षत भष्ट मांगरान डैज छांज नोट सतासी प्रद्युन मिश्र ईह वैष्णव प्रधान जगन्नाथेर महासोया ईह दास नाम तैतालीस। अनुवाद ये प्रद्युमन मिश्र है जो सारे वैष्णवों का मुखिया है।
ये जगन्नाथ जी का महान सेवक है और इसका नाम दास है। तात्पर्य उड़ीसा में अधिकांश ब्राह्मणों की उपाधि दास है। सामान्यतया ये समझा जाता है कि दास ब्राह्मण इतर जातियों का द्योतक है, किंतु उड़ीसा में ब्राह्मण दास उपाधि ही प्रयुक्त करते हैं। इसकी पुष्टि चुल्ली भट्ट द्वारा होती है। वास्तव में हर व्यक्ति दास है, क्योंकि हर व्यक्ति पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का दास होता है। इस दृष्टि से प्रामाणिक ब्राह्मण को दास उपाधि का पहला अधिकार है। अतएव यहाँ पर दास उपाधि उपयुक्त ही है। मुआंती मानशांची ह ईशिशी मानशंचित छाड़े। आठ डाम्भांग्र छतलिन जात भची माडे अठासी मुरारी महाती यह शिखी महातिर भाड़। तोमार चरण विनु आरगति नाई चौवालीस अनुवाद, ये शिखी माहिती का भाई मुरारी माहिती है। आपके चरण कमलों के अतिरिक्त इसका अन्य कोई आश्रय नहीं है। एनहटनथून विष्टशर्थंत्र मुजाती आंचने विचताम माइनस दो शांत्य दछागा छवन सतासी अंदनेश्वर सिंगेश्वर मुरारी ब्राह्मण विष्णुदास यह ध्याय तोमार चरण पैतालीस। अनुवाद, ये अंदनेश्वर, सिंगेश्वर, मुरारी ब्राह्मण तथा विष्णुदास हैं। ये सभी निरंतर आपके चरण कमलों का ध्यान करने में लगे रहते हैं। थंड्यवरांज भशभाम हेड भशची शंतभान र भशंशाम हर्षित मशची सतासी प्रहराज महापात इन महामती परमानंद महापात इहार संति छियालीस। अनुवाद, ये परमानंद प्रहराज हैं जो महापात नाम से भी जाने जाते हैं। ये अत्यधिक बुद्धिमान हैं। तात्पर्य प्रहराज उपाधि उन ब्राह्मणों को दी जाती है जो सिंहासन रिक्त होने पर राजा का प्रतिनिधित्व करते हैं। उड़ीसा में राजा की मृत्यु के समय से लेकर दूसरे राजा के सिंहासनारूढ़ होने तक प्रतिनिधि ही सिंहासन पर आसीन होता है। यही प्रतिनिधि प्रहराज कहलाता है। प्रहराज का चुनाव सामान्यतया राजा के निकट के पुरोहितों के परिवार से ही किया जाता है। श्री chaitanya mahaprabhu के जमाने में परमानंद प्रहराज ही प्रहराज थे। चार भव पैवकव माइनस सात हटकृतबंदूस अकान डांट छिद जट एछाम्भा छतने इक्यासी ए सब वैष्णव एट क्षेत्रे भूषण एकांत भावे चिंते सबे तोमार चरण सैंतालीस। अनुवाद, ये सारे शुद्ध भक्त जगन्नाथपुरी के आभूषणों के समान सेवा करते हैं। ये सभी आपके चरण कमलों का अविचलित भाव से ध्यान करते हैं। ऊव जट जूटम शट एचवच्छा जवा जानने बिना थे थंजा कविगा अस्सी तबे सबे भूमे पड़े दंडवा था। सबा आलिदविला प्रभु प्रसाद करिया अड़तालीस। अनुवाद, इस परिचय के बाद सारे लोग जमीन पर डंडे की तरह गिर पड़े। श्री chaitanya mahaprabhu ने हर एक पर कृपा करके उन सबका आलिंगन किया। न कांटन जाडेना उशो छवानंतांग्र छाम्बरी शूब मत शानफ मशन थडुस भोग एट हेन काले आइला तथा भवानंद राय। चारी पुत्र सड़ पड़े महाप्रभुर पाए उनचास। अनुवाद, तभी भवानंद राय अपने चार पुत्रों के साथ आए और वे सभी श्री chaitanya mahaprabhu के चरण कमलों पर गिर पड़े। तात्पर्य भवानंद राय के पांच पुत्र थे, जिनमें से एक अत्यंत उच्च कोटि के महापुरुष रामानंद राय थे। भवानंद राय पहली बार श्री chaitanya mahaprabhu से उनकी दक्षिण यात्रा से वापस आने के अवसर पर मिले थे। तब रामानंद राय सरकारी पद पर कार्य कर रहे थे, अतएव भवानंद राय अपने अन्य चार पुत्रों के साथ महाप्रभु से मिलने गए। इनके नाम थे वाणीनाथ, गोपीनाथ, कलानिधि तथा सुधानिधि। भवानंद राय तथा उनके पांचों पुत्रों का वर्णन आदिलीला दस दशमलव एक तीन तीन माइनस चौंतीस में हुआ है।
जावच्छोब कटे थरे जाम छतान्नन्ना इन शत शन्य शुम स्रांग जाम्भान्ननत सत्तर सार्वभौम कहे एड राय भवानंद। इहार प्रथम पुत्र राय रामानंद पचास अनुवाद सार्वभौम भट्टाचार्य ने आगे बतलाया, ये भवानंद राय हैं जिनके प्रथम पुत्र रामानंद राय हैं। ओव बसंतडु डीत्य सेकन जानिपनन जुची कन्नी कटच जरोम्भानन अन विवग्न सत्तर तबे महाप्रभु तारे कैल आलिभन स्तुति करी कहे रामानंद विवरण इक्यावन अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने भवानंद राय का आलिंगन किया और बड़े ही आदर के साथ उनके पुत्र रामानंद राय का बखान किया। जाम्भानंद तटनम जड़ गौनशन छंजन डांशंद गश्चिया टलोटिक कटशन नागांगन बहत्तर रामानंद हैन रल ग्राहार तने ताहार महिमा लोकाय कहन नागराय बावन अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने भवानंद राय का ये कहकर सम्मान किया, जिस व्यक्ति को रामानंद राय जैसा पुत्र रथ हो उसकी महिमा का वर्णन इस मर्त्यलोक में नहीं किया जा सकता। मांकराजांडु ज्योति छांगान शझाई कुडी भे प्रतिशत शाडव एआगागश अड़तीस शूम भश भछी सात साक्षात पांडु तुमी तुम्हार पत्नी कुंती पन्य पांडव तोमार पन्य पुत्र महामती तिहत्तर अनुवाद आपस क्षात महाराज पांडु हैं और आपकी पत्नी क्षात कुंती हैं। आपके सारे के सारे पुत्र अत्यंत बुद्धिमान हैं जो पांचों पांडवों का प्रतिनिधित्व करते हैं। जाग कदच जाम्भी श्रित विशेषई खथम छू जुभी स्वर्ग जैशत नक्कन एट राय कहे आमी शूद्र विषयी अधम तबु तुमी स्पर्श ए ईश्वर लक्षण चावन। अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu द्वारा की गई प्रशंसा सुनकर भवानंद राय ने निवेदन किया, मैं चार वर्णों में चौथा शूद्र हूँ और सांसारिक कार्यों में लगा रहने वाला प्राणी हूँ। मैं अत्यंत पतित हूँ, फिर भी आपने मेरा स्पर्श किया। यह इसका प्रमाण है कि आप पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हैं। तात्पर्य जैसा कि bhagavad gita पाँच दशमलव एक आठ में कहा गया है, विद्यविनय संपन्ने ब्राह्मणे गविहस्तिनी शुनि चैव श्रपाके च पंडिता समदर्शिन। विनीत साधु अपने वास्तविक ज्ञान के बल पर विद्वान तथा सज्जन ब्राह्मण, गाय, हाथी, कुत्ता तथा चांडाल को समान दृष्टि से देखते हैं। जो व्यक्ति आध्यात्मिक ज्ञान में उन्नत हैं, वे किसी व्यक्ति की भौतिक अवस्था की परवाह नहीं करते। आध्यात्मिक दृष्टि से उन्नत व्यक्ति हर जीव के आध्यात्मिक स्वरूप को देखता है। फलत वह विद्वान ब्राह्मण, कुत्ता, चांडाल या अन्य किसी में कोई भेदभाव नहीं बरतता। वो मनुष्य के भौतिक शरीर से प्रभावित नहीं होता, अपितु मनुष्य के आध्यात्मिक स्वरूप को देखता है। फलत भवानंद राय को श्री chaitanya mahaprabhu का कथन अच्छा लगा, जिससे पता चलता है कि महाप्रभु ने भवानंद राय की सामाजिक स्थिति की परवाह नहीं की कि वे सांसारिक कार्यों में व्यस्त रहने वाले शूद्र जाति के थे, बल्कि महाप्रभु ने भवानंद राय, रामानंद राय तथा उनके भाइयों की आध्यात्मिक स्थिति पर ही विचार किया। भगवान का भक्त भी ऐसी ही मनोवृत्ति रखता है। वह किसी भी व्यक्ति को, किसी भी जीव को आश्रय देता है, चाहे वो ब्राह्मण वंश का हो या चांडाल हो। गुरु सारे लोगों का उद्धार करके हर व्यक्ति को आध्यात्मिक जीवन की प्रेरणा देता है। ऐसे भक्त की शरण लेकर मनुष्य अपना जीवन सफल बना सकता है, जैसा कि श्रीमद्भागवत दो दशमलव चार दशमलव एक आठ में पुष्टि की गई है।
किरात हुनाशपुलिंद पुलक्षा आभीरन शुंभा यवना खसादय येन्ये च पापा यद्पाश्रयाश्रया जुधयंती तस्मै प्रभविष्णवे नम। किरात, हूण, आंध्र, पुलिंद, पुलकश, आभीर, शुंभ, यवन तथा खस जातियां, यहाँ तक कि अन्य लोग भी जो पाप कर्मों के अभ्यस्त हैं, भगवत भक्त की शरण ग्रहण करके शुद्ध बन सकते हैं, क्योंकि भगवान की भक्ति परम है। मैं उन्हें नमस्कार करता हूँ। जो कोई भी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान या उनके शुद्ध भक्त की शरण लेता है, वह आध्यात्मिक पद को प्राप्त करता है और भौतिक कष्ट से शुद्ध हो जाता है। इसकी पुष्टि bhagavad gita 9.32 में कृष्ण भी करते हैं। मा ही पार्थ व्यपांश्रित्य येऽपि स्युः पाप्योनः खरियो वैश्यस्था शूद्रास्ते ठपि यान्ति परां गतिम। हे पृथा पुत्र, जो मेरी शरण लेते हैं वे भले ही निम्न जन्म वाले खरियां, वैश्य और शूद्र क्यों न हो, मेरे परम धाम पहुंच सकते हैं। निज भूर्विद दुछाश 348 शुभ भटन जांडा अमर्शिन जाम्भी दछागोंग छजन चालीस निज ग्रह वित भरित्य पश्चपुत्र सने आत्मा समर्पिलो आमी तुम्हार चरणे 55। अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu की कृपा की प्रशंसा करते हुए भवानंद राय ने ये भी कहा, मैं अपने घर, धन, नौकरों तथा पांचों पुत्र समेत आपके चरण कमलों की शरण ग्रहण करता हूँ। तात्पर्य शरणागति की यही विधि है। श्री भक्तिविनोद ठाकुर का गीत है, मानस देह गेह योकिचु मोर अर्पिलु दुया पदे नन अद किशोर शरणागति। जब कोई भगवान के चरण कमलों की शरण लेता है तो वह अपना सर्वस्व अर्पित करके, अपना घर, शरीर, मन तथा जो भी उसके पास में होता है उसे अर्पित करके ऐसा करता है। यदि इस शरणागति में कोई व्यवधान पड़े तो तुरंत ही अनासक्त होकर उसका परित्याग कर देना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति अपने सारे परिवार के सदस्यों सहित शरण ग्रहण कर सके तो उसे संन्यास लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। किंतु यदि तथाकथित पारिवारिक जनों के कारण शरणागति की प्रक्रिया में व्यवधान आता हो तो शरणागति को पूरा करने के लिए उनका तुरंत परित्याग कर देना चाहिए। डंडे वाविनांश बर्षिटिव टछाग छबदिन षट टिशे जांजम छांच कबृत्व टमदन 77 एड वानीनाथरिबे तोमर चरणे अबे गृह आज्ञा ताहा करिबे सेवने 56। अनुवाद यह वाणीनाथ नामक मेरा पुत्र आपके चरण कमलों में रहकर आपके आदेशों का तुरंत पालन करेगा और आपकी सेवा करता रहेगा। आंजीम संटन टमांट जदकांच ना कबनिट यडे गट देश छा ऊव टमडे जांझा फिटिव 61 आत्मीय ज्ञाने मोरे सजोचना करिबे जेड़ ग्रबे इच्छा तबे सड आज्ञा दिबे 57। अनुवाद हे प्रभु, कृपया आप मुझे अपना संबंधी, आत्मीय समझें। आप जब भी जो चाहें उसके लिए आदेश देने में तनिक भी संकोच नहीं करें। थैडू कटिच की मदद का साथ जो भी मच शंत झरना झरना जो भी जाम्बा मवशतक के ग्रत 77 प्रभु कहे कि सडिलोच तुम्ही नह पर जन्मे जन्मे तुम्ही आमार सबंशे किड्ड 58। अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने भवानंद राय की बात ये कहते हुए मान ली, मैं बिना संकोच के स्वीकार करता हूँ क्योंकि आप पराये नहीं हैं। आप जन्म जन्मांतर अपने परिवार सहित मेरे सेवक रहते आए हैं। सीनी शौ पाँच मानु छिछटत जांजित जान शानन डाव जित शुर्ग शट जान शांत खाना न सात सात दिन पाँच सात भितरे आसिनबे रामानंद तार सड़े पूर्ण हबले आमार आनंद 59। अनुवाद 5-7 दिनों के ही भीतर अशी रामानंद आने वाले हैं।
ज्यों ही वे जाएंगे, हमारी सारी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। मुझे उनके संग में अत्यंत आनंद प्राप्त होता है। अड्यनी थंडू डांट टकजांगिशनन डीन शुभ्र मवभित शैत्रिन छत्न सत्तर एदबली प्रभु तारे कैल आलिदिन तार पुत्र सब शिरे धल चरण साठ। अनुवाद ये कहकर श्री chaitanya mahaprabhu ने भवानंद का आलिंगन किया। फिर उन्होंने उनके पुत्रों के सिरों पर अपने चरण कमल रखे। ओव मशथंडू डांट्य घट थीरी दीन वाविनान शहनांग टक निकट जांथिल सतहत्तर तबे महाप्रभु तारे घरे पाठाइल। वाणीनाथ पट्टनायक के निकटे राखिल इकसठ। अनुवाद तब श्री chaitanya mahaprabhu ने भवानंद राय को उनके घर वापस भेज दिया और अपनी निजी सेवा में केवल वाणीनाथ पटनायक को रख लिया। उषा जव टिलांटिक विफांग्र कबनानशेल ऊव थंडू कांगा क्रिक्षांटम ट्वानोंडेन सात सौ उनसठ। भट्टाचार्य सब लोकय विदाई करायल। तबे प्रभु काला कृष्णदासे बोलायल बासठ। अनुवाद फिर सार्वभौम भट्टाचार्य ने सभी लोगों से विदा होने के लिए कहा। तत्पश्चात श्री chaitanya mahaprabhu ने काला कृष्णदास को बुलवाया, जो उनके साथ दक्षिण भारत की यात्रा में गया था। थंडू कटय छड़ी छड़य मरिंशन छगनेड रेक्रिन निगाइन डैंश जामभाव मदित सतहत्तर। प्रभु कहे, भट्टाचार्य शोन हार चरित दक्षिण गियाछील इन आमार सहित तिरसठ। अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने कहा, हे भट्टाचार्य, जरा इस आदमी के चरित्र पर विचार कीजिए जो मेरे साथ दक्षिण भारत गया था। उषोत्नी कांटच त्वना जामबांट छाणिगा ओहनात्री फटच देशंट जानन फैकलांडिया अठहत्तर भत्थारी काछे गेला आमारे छाड़िया भट्टथारी हेते इहारे आनिलु उद्धारिया चौसठ। अनुवाद इसने भट्टथारियों के साथ रहने के लिए मेरा संग छोड़ दिया था, किंतु मैं उनकी संगति से बचाकर इसे यहाँ लाया हूँ। अट जाम भी हेड जानी कबनीनांश वितिंश यांड हेश्छा गांड जांगरा मटन नांशी जांत्र प्रांग्र सात सौ अठहत्तर एबे आमी इहा आनी करिलाइड विदाय ग्राहा इच्छा ग्राह आमा सने नाही अर्दाय सड़सठ। अनुवाद मैं इसे यहाँ लाया हूँ, अतएव मैं इसे अब विदा कर रहा हूँ। अब वो जहाँ चाहे जा सकता है, क्योंकि मैं आगे इसके लिए उत्तरदायी नहीं हूँ। तात्पर्य काला कृष्णदास को खानाबदोश लोगों ने स्त्रियों का लालच देकर अपने वश में कर लिया था। माया इतनी प्रबल होती है कि काला कृष्णदास श्री chaitanya mahaprabhu का साथ छोड़कर खाना बदोश खड़ियों के साथ चला गया। कोई व्यक्ति श्री chaitanya mahaprabhu की संगति में भी कईयों न रहे, वह माया से मोहित होकर अपनी तुच्छ स्वतंत्रता के कारण महाप्रभु का संग छोड़ सकता है। माया से बुरी तरह वशीभूत व्यक्ति ही ऐसा अभागा हो सकता है कि वह महाप्रभु का संग त्याग दे। फिर भी जब तक मनुष्य अत्यंत विवेकशील नहीं होता, उसे माया का प्रभाव खींच सकता है, भले ही वो श्री chaitanya mahaprabhu का निजी सहायक क्यों न हो। तो फिर औरों का कहना ही क्या। भट्टथारी लोग अपनी संख्या बढ़ाने के उद्देश्य से बाहरी लोगों को आकृष्ट करने के लिए स्त्रियों का उपयोग करते थे। यह वास्तविक प्रमाण है जो ये दिखलाता है कि महाप्रभु की संगति से किसी भी समय पतन हो सकता है। मनुष्य को केवल अपनी थोड़ी सी स्वतंत्रता का दुरुपयोग करने की देर है।
एक बार पतन होने पर और भगवान की संगति से अलग होने पर मनुष्य भौतिक जगत में कष्ट भोगने का पात्र बन जाता है। यद्यपि महाप्रभु काला कृष्णदास का परित्याग कर चुके थे, किंतु उसे दूसरा अवसर प्रदान किया गया, जैसा कि अगले श्लोकों से प्रकट होता है। अच ऊनी क्रिकनांग कानम तिटिच नामभिन बशांश कबनिट भशन थू छनी दर्शन सतहत्तर एच शुनी कृष्णदास कांदिते लागिल। मध्यान्ह करिते महाप्रभु चली गेल छियासठ अनुवाद ये सुनकर कि महाप्रभु ने उसका परित्याग कर दिया है, काला कृष्णदास रोने लगा। किंतु महाप्रभु ने उसकी परवाह नहीं की और वे अपना दोपहर का भोजन करने तुरंत चले गए। निवाना न झानानंत मुकुम मानत्यांग एंथ्री झटन यूची उट कबनीना झाड इकहत्तर नित्यानंद जगदानंद मुकुंद दामोदर चारी जने प्रुक्ति तबे करीला अंतर सड़सठ अनुवाद। इसके बाद नित्यानंद प्रभु, जगदानंद, मुकुंद तथा दामोदर आदि अन्य भक्त किसी युक्ति पर विचार करने लगे। तात्पर्य भले ही पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान किसी व्यक्ति का परित्याग कर दें, किंतु भक्त उसका परित्याग नहीं करते। अतएव भगवान के भक्त भगवान से भी अधिक कृपालु होते हैं। श्रील नरोत्तम दास का गीत है, छाड़िया वैष्णव सेवा निस्तार पेचे के बाद शुद्ध भक्तों की सेवा में लगे बिना भौतिक जाल से किसी का उद्धार नहीं हो सकता। कभी कभी स्वयं भगवान अत्यंत कठोर हो सकते हैं, किंतु भक्त सदैव दयालु रहते हैं। इस तरह काला कृष्णदास को उपर्युक्त चार भक्तों की कृपा प्राप्त हो सकी। जोफ्टहटन शॉटीडिटिच छोशी अक्षतन आंश टक कष्टिव गांडे शब्द जानशेबन सतहत्तर गौड़ देशे पाठाइते चाहिए एक जन आय के कहिबे ग्राई प्रभुर आगमन अड़सठ अनुवाद। महाप्रभु के चारों भक्तों ने विचार किया, हमें ऐसा एक व्यक्ति चाहिए जो बंगाल जाकर शची माता को श्री chaitanya mahaprabhu के जगन्नाथपुरी आने की सूचना दे सके। जाहुबिच लीवामानी शुचौ छकछक मटवत जांग मिट ऊनी थेडत जानचंदन सतहत्तर अद्वैत श्रीवासादि ग्रत भक्तगण सबेड आसिबे शुनी प्रभुर आगमन उनहत्तर अनुवाद। श्री chaitanya mahaprabhu के आगमन का समाचार सुनकर अद्वैत तथा श्रीवास जैसे भक्त उन्हें मिलने के लिए निश्चित रूप से आना चाहेंगे। अंडे क्रिकतंतम स्वटनोटर शांतिकन अछऊ कशी छाट त्रांधिटन जाम्बिनिमना दस एड कृष्णदासे दिब गौड़े पाठा ऐत कही तारे राखिलेन आश्वासिया सत्तर अनुवाद। ये कहकर कि कृष्णदास को हम बंगाल कईयों न भेज दें, उन सबने कृष्णदास को महाप्रभु की सेवा में लगाए रखा और उसे आश्वस्त किया। तात्पर्य चूंकि श्री chaitanya mahaprabhu ने काला कृष्णदास को निकाल दिया था, इसलिए वो अत्यंत खिन्न होकर रोने लगा था। अतएव महाप्रभु के भक्तों ने उस पर दया दिखलाई, उसे आश्वासन दिया और महाप्रभु की सेवा करते रहने के लिए प्रेरित किया। जाम्र फिर थैडु शांदन प्रकलमिटवशन जाछा टलछ टिनोच टटन शौटाए अक्षझाम दस आर दिने प्रभु स्थाने कैल निवेदन आज्ञा दे गौड़ देशे पाठाए एक जन इकहत्तर अनुवाद। अगले दिन भक्तों ने श्री chaitanya mahaprabhu से निवेदन किया, कृपा करके एक व्यक्ति को बंगाल जाने की अनुमति प्रदान करें। डांगात एकऋण भेभंजनी जनशे जांडे जटेघानी छकच जव जांच एउ चार शरद उन्नीस तोमार दक्षिण गमन शूनी शची आए अद्वैतादि भक्त सब आछे दोहक पाई। बहत्तर अनुवाद। माता शची तथा अद्धे प्रभु आदि भक्तगण दक्षिण भारत भ्रमण से आपके पुनरागमन का समाचार न पाकर अत्यंत दुखी हैं।
अक्षान याद कचकथुच जगानशिंद थैडू कटय दमई कब टय देश छां टछाम सत्रह एक जन ब्राई कहु शुभ समाचार। प्रभु कहे सेड़ कर ग्रे इच्छा तोमार तिहत्तर अनुवाद। एक व्यक्ति बंगाल जाकर उन्हें जगन्नाथपुरी में आपके पुनरागमन का शुभ समाचार दे आए। ये सुनकर श्री chaitanya mahaprabhu ने कहा, आप लोग जो चाहें तय करें। ऊवटमडे कुक्रांतम टिगोत शोथीश त्वकव मवांटिक फिट भश शंभान छिल चौदह तबे से ही कृष्णदासे गौड़े पाठायल। वैष्णव सभा के दिते महाप्रसाद दिल चौहत्तर। अनुवाद। इस तरह काला कृष्णदास बंगाल भेज दिया गया और वहां बांटे जाने के लिए उसे भगवान जगन्नाथ का पर्याप्त प्रसाद दे दिया गया। उदय अजीर टहटन जाडिना कांगा क्रिकशन नवब्विटश टशल टोंड गंशी जांदे शौन सत्रह तबे गौड़ देशे आइला काला कृष्णदास। नवद्वीपे गेल तेन शची आय पाश पचहत्तर अनुवाद। तब काला कृष्णदास बंगाल गया, जहां सर्वप्रथम वह माता शक्ति को मिलने नवद्वीप पहुंचा। भदम थम्मांग लिशा छांट टेकल नमकांग प्रक्रिय दष्टच जाडेना थैचू कंदश जगायात सत्रह महाप्रसाद दिया तौरे कैल नमस्कार। दक्षिण हेते आइला प्रभु कहे समाचार छिहत्तर अनुवाद। शची माता के पास पहुंचकर काला कृष्णदास ने प्रथम उन्हें नमस्कार किया और महाप्रसाद भेंट किया। फिर उसने ये शुभ समाचार दिया कि श्री chaitanya mahaprabhu अपनी दक्षिण भारत की यात्रा से लौट आए हैं। जुनियो जाननिच टेशल शरणिभांडा घन खोवाजारई जात शच गड छऊक भैग ग्यारह शून्य आनंदित है शची मातार मन। श्रीवासादि आर ग्रत ग्रत भक्तगण सतहत्तर अनुवाद। इस शुभ समाचार से माता शची तथा श्रीवास ठाकुर इत्यादि नवद्वीप के सारे भक्तों को परम आनंद हुआ। खनिगा जवां देशन शत उलांग जटेबर जायर्य शूटिशना कुकसाम दस शून्य सबार हेल परम उल्लास। अद्वैत आचार्य गृह गेला कृष्णदास अठहत्तर अनुवाद। महाप्रभु की पुरी में वापसी सुनकर सभी लोग अत्यंत हर्षित हुए। इसके बाद कृष्णदास अद्वैत आचार्य के घर गया। जान हंटियर थंजान निष्णा कमनी नभहां ममाक्षली गशतंडुज मगांशन सत्रह आचार्य प्रसाद दिया करी नमस्कार। सिमिक कहिल महाप्रभु समाचार उन्यासी अनुवाद। नमस्कार करने के बाद कृष्णदास ने अद्वैत आचार्य को महाप्रसाद दिया। फिर उसने उनसे महाप्रभु का समाचार विस्तार में बतलाया। खने जाहर्य तथोमांतित आनंद न इंशन शेमाद्वटन छछकाओ वचो नुछा श्री टैकल सत्तर शुनि आचार्य गोसाजिरानंद हल। प्रेमावेशे हुड्डार बहु नृत्य गीत कईल अस्सी अनुवाद। जब अद्वैत आचार्य ने श्री chaitanya mahaprabhu के लौट आने का समाचार सुना तो वे अत्यंत प्रसन्न हुए। उन्होंने प्रेमावेश में आकर हुंधार की और बहुत देर तक नृत्य और कीर्तन करते रहे। इतनिशान डींकुटवंटेशन क्षेत्रन जानना वांजुटव एड चौहत्तर बुत्रांति तन शिवानंद सत्तर हरिदास ठाकुरेर हेल परम आनंद। वासुदेव दत्त गुप्त मुरारी सेन शिवानंद इक्यासी अनुवाद। ये शुभ समाचार पाकर हरिदास ठाकुर परम प्रसन्न हुए। इसी तरह वासुदेव दत्त, मुरारी गुप्त तथा शिवानंद सेन भी प्रसन्न हुए।
आयर्यव जात भंडिच वटकश्वैत जायनिशी जान शंडिच भैनंशस चौहत्तर। आचार मृरल आर पंडित वक्रेश्वर आचार्य निधि आर पंडित गदाधर बयासी। अनुवाद इस शुभ समाचार से आचार्य रत्न, वक्रेश्वर पंडित, आचार्य निधि तथा गदाधर पंडित सभी अत्यंत प्रसन्न हुए। लीवांत शंचिच जांच षष्ठ प्रौंड भांस्त लोम्बांश डेड जांग विनय लोध सतहत्तर श्री राम पंडित आर पंडित दामोदर श्रीमा पंडित आर विजय sridhar तिरासी। अनुवाद श्री राम पंडित, दामोदर पंडित, श्रीमान पंडित, विजय तथा sridhar भी इस समाचार को सुनकर परम प्रसन्न हुए। गरांग व शनिच जांज जाहोर्य नंतन कच्छक कश्वी जांज गच थंडत भंगे अठहत्तर राघव पंडित आर आचार्य नंदन कतेक कहिब आर्ग्रत प्रभुर गण चौरासी। अनुवाद राघव पंडित अद्वैत आचार्य का पुत्र तथा समस्त भक्तगण अत्यंत प्रसन्न हुए। मैं कहाँ तक और भक्तों के नामों का वर्णन करूं? झनिग्या मवांत छेष शत्रब उएलांज जदव टिगनी दशना ली जटेप छत शौन चार सौ सतहत्तर शून्य सबार हेल परम उल्लास। सबे मेली गेला श्री अद्वैत पाश पिचासी। अनुवाद वे सभी अत्यंत प्रसन्न थे और सभी मिलकर अद्वैत आचार्य के घर आए। जामहांत मट्य दैल छतनने वन्नन जाहारा टशाभांची जवांट टेकन जान्नित्रन सतहत्तर आचार्य सबे कैल चरण वंदन। आचार्य गोसाडी सबारे कैल आलिडिन छियासी। अनुवाद सारे भक्तों ने अद्वैत आचार्य के चरण कमलों पर नमस्कार किया और अद्वैत आचार्य ने उन सबका आलिंगन किया। छिनेउजिए दिन जांछायक भटशंजवटल नीलांचन गौडेटज जांचर्य बुची नोच दैल इकहत्तर दिन दुई तीन आचार्य महोत्सव कैल। नीलाचल ग्राइते आचार ग्रुक्ति हर कैल सतासी। अनुवाद तब अद्वैत आचार्य ने एक उत्सव मनाया जो दो तीन दिनों तक चला। तत्पश्चात उन सबने जगन्नाथपुरी जाने का हद संकल्प किया। जट टमनी नववीटत अकज शशिश नीनांदी एनिन अम्पियांडित जाछा नम शून्य शून्य सबे मेली नवद्वीपे एकत्र हज। नीलादि चलल शची माता आज्ञा लजा अठासी। अनुवाद सारे भक्त नवद्वीप में एकत्र हुए और शची माता की आज्ञा लेकर नीलादि अर्थात जगन्नाथपुरी के लिए चल दिए। थंदुत मजानशन ऊनी कुनोम अम वांजी जछावरांज ब्राह्मणनन गिनीना मदव जांगी चौहत्तर प्रभुर समाचार शुनी कुलीन ग्रामवासी। सत्यराज रामानंद मिलिला सबे आसी नवासी। अनुवाद सत्यराज, रामानंद तथा अन्य भक्त जो कुलीन ग्राम के निवासी थे आकर अद्वैत आचार्य के साथ हो लिए। मुकुन नस्टी तगुनन सात टेस्टिच जाहंत तीजी जानशेना नौनाइन गांशैच चालीस मुकुंद नरहरि रघुनंदन खंड हैते आचार्य थाजी आइला नीलाचल ग्राइते नब्बे। अनुवाद मुकुंद, नरहरि, रघुनंदन तथा अन्य सब लोग खंड नामक स्थान से अद्वैत आचार्य के घर आए जिससे वे उनके साथ जगन्नाथपुरी जा सकें। ज कांटल एकरिन हटिच शंत्रभानन तशुत्री भेग्या डीटे जीटत जेडीना नपेगा मभत्री पचहत्तर से काले दक्षिण हैते परमानंदपुरी। गज्जा तीरे तीरे आयला नदिया नगरी इक्यानवे। अनुवाद उसी समय परमानंदपुरी दक्षिण भारत से आ गए। वे गंगा नदी के किनारे किनारे यात्रा करते हुए अंततः नदिया नगरी पहुंचे।
जाडजन मनकिटित मूत कब्रिना विशोग। जाई डियांट छिका एना कगजिगना मगान नौ। आयर मंदिरे सुखे करिला विश्राम। आय तारे भिक्षा दिला करिया सम्मान बानवे अनुवाद नवद्वीप में परमानंदपुरी ने शची माता के घर में ही अपना रहने और भोजन करने का स्थान बनाया। वे उन्हें हर वस्तु बड़े ही आदर के साथ देती थीं। थैडुव जामघन टजेंद्र छाई डी झमिन शींग नौनानचेंग गास्टिच छी रेशनछटेशन सैंतालीस। प्रभुर आगमन तेन ताहाजी शुनिल। शीघ्र नीलाचल ग्राइते तार इच्छा है तिरानवे अनुवाद जब परमानंदपुरी शची माता के घर पर रह रहे थे तभी उन्होंने श्री chaitanya mahaprabhu के जगन्नाथपुरी लौटने का समाचार सुना। अतएव उन्होंने शीघ्रातिशीघ्र वहां जाने का निश्चय किया। थैडत थक छक्कर शिच कबमनान कांड माम दो आठ नका बीनामटन कवनीना थगोन अठहत्तर प्रभुर एक भक्त सात द्विज कमलाकांत नाम। तारे ला नीलाचले करीला प्रयाण चौरानवे अनुवाद वहां पर श्री chaitanya mahaprabhu का एक भक्त था जिसका नाम द्विज कमलाकांत था, जिसे परमानंदपुरी अपने साथ जगन्नाथपुरी लेते गए। जड़तत जामविघ्ना टंड मिनीना थंटव थंडुव जान न एशनल शोक डांशंटे चालीस। सत्वरे आसिया तह मिलीला प्रभुरे प्रभुर आनंद हेल पा ताहारे पचानवे। अनुवाद परमानंदपुरी शीघ्र ही श्री chaitanya mahaprabhu के स्थान पर आ पहुंचे। महाप्रभु उन्हें देखकर अत्यंत प्रसन्न हुए। थंभांटवटन एरन डॉन छतने तन्मन दर्दर्थमांट टैन थे डुट जांगिजन सतहत्तर। प्रेमावेशे कईल तार चरण वंदन तेह प्रेमावेशे कईल प्रभुरे आलिड्रन छियानवे अनुवाद महाप्रभु ने अत्यंत प्रेमावेश में परमानंदपुरी के चरण कमलों की पूजा की और परमानंदपुरी ने भी महाप्रभु का प्रेमावेश में आलिंगन किया। थैडू कट तीन टछामा मत्स भ्रष्टिच वाछस ध्यानदव कुशो कबने कबन मियनान ही जालेगा। एक प्रभु कहे तोमा सडे रहते वाउछा है मोरे कृपा करी कर नीलादि आश्रय सत्तानवे अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने कहा, कृपया मेरे साथ रुकें और जगन्नाथपुरी की शरण ग्रहण करके मेरे ऊपर कृपा करें। शूत्री कट दछामा मत्स भ्रष्टिच वांश कमरी जोड़ देच एनी जाशनांश मौना एन शूत्री शून्य। पुरी कहे तोमा सड़े रहते वाउछा करी गौड़ हते चली आइलाड नीलाचलपुरी अट्ठानवे अनुवाद परमानंदपुरी ने कहा, मैं भी आपके साथ रहना चाहता हूँ, इसीलिए मैं गौड़ देश बंगाल से जगन्नाथपुरी आया हूँ। एकरिक टेस्ट खनी टडागात जानशंभन जंगरे जाननंतिर जात यच छक्कर भैंग सतहत्तर दक्षिण हते शुनी तुम्हार आगमन। शची आनंदित आर्ग्रत भक्तगण निन्यानवे अनुवाद नवद्वीप में माता श्री तथा अन्य सारे भक्त दक्षिण भारत से आपका पुनरागमन सुनकर अत्यंत आनंदित हुए। जट जाननिटचंटजाशांतशिच डा मवात विनत्तिलनी जाशना सात जमनिट शून्य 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 सबे आसिते चेन तुम्हारे देखेते ता सबार विलंब दे रखी आइलाड त्वरिते सौ अनुवाद वे सभी आपके दर्शन के लिए यहाँ आ रहे हैं, किंतु जब मैंने देखा कि वे विलंब कर रहे हैं तो मैं तुरंत अकेले ही चला आया। कागी भित्थत आवांदश निधटूच अघन थदत डांट्य रईन जांग्र टिमवाम के ग्रत शून्य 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 काशी मिश्रे आवासे निभुते एक घर। प्रभु तारे दिल आर सेवार किज्जर एक सौ एक अनुवाद काशी मिश्र के घर में एक एकांत कमरा था जिसे श्री chaitanya mahaprabhu ने परमानंदपुरी को दे दिया।
उन्होंने एक सेवक भी दिया। जांत फिटिन जांचना अक्षनाटमांत थंडुफ खा गर्मी बटमव जांगेट्य शून्य शून्य नौ आर दिने आयला स्वरूप दामोदर। प्रभुर अत्यंत मर्मी रस सागर एक सौ दो अनुवाद। अगले दिन स्वरूप दामोदर भी आ गए। वे श्री chaitanya mahaprabhu के घनिष्ठ मित्र थे और दिव्य रसों के सागर थे। तात्पर्य शंकराचार्य की गुरु शिष्य परंपरा में ब्रह्मचारी के नामों में एक नाम स्वरूप रहता है। वैदिक परंपरा में सन्यासियों के दस नाम होते हैं और यह प्रथा है कि जो ब्रह्मचारी तीर्थ या आश्रम पदवी वाले सन्यासी का सहायक होता है उसे स्वरूप की पदवी प्राप्त होती है। दामोदर स्वरूप पहले नवद्वीप में रहते थे और उनका नाम पुरुषोत्तम आचार्य था। जब वे वाराणसी गए तब उन्होंने तीर्थ पदवीधारी सन्यासी से संन्यास ग्रहण किया। यद्यपि उन्हें ब्रह्मचारी अवस्था में स्वरूप की पदवी मिली थी, किंतु जब उन्होंने संन्यास लिया तब भी उन्होंने अपना नाम नहीं बदला। वास्तव में संन्यासी होने पर उन्हें तीर्थ कहा जाना चाहिए था, किंतु उन्होंने अपना पहला ब्रह्मचारी नाम स्वरूप नहीं बदला। शुक्त बॉन्ड अब जाय डांस नाय शूर्वीटेटिम नवशीटिश दिला टच थे दुत छद्दिक शून्य शून्य सात पुरुषोत्तम आचार्य तार नाम पूर्वाश्रमे नवद्वीपे छिला तेन प्रभुर चरणे एक सौ तीन अनुवाद। जब स्वरूप दामोदर श्री chaitanya mahaprabhu की शरण में नवद्वीप में निवास कर रहे थे तब उनका नाम पुरुषोत्तम आचार्य था। थंडत मजलाम टशी फेनाट शक मंताम थेशने डेकन वांजोगजी शिकवा दो सौ आठ प्रभुर संन्यास देखित उन्मत हुआ। संन्यास ग्रहण कईल वाराणसी गिया एक सौ चार अनुवाद। जब उन्होंने देखा कि श्री chaitanya mahaprabhu ने संन्यास ग्रहण कर लिया है तो पुरुषोत्तम आचार्य उन्मत्त हो उठे और संन्यास ग्रहण करने तुरंत वाराणसी गए। कौच नान न सात का छत जाना फिटिलन डांट वर्ड शर्दिग्ना शजा सात जबर टिलाट शून्य शून्य सात चैतन्यानंद गुरु तार आज्ञा दिलेन तारे वेदांत पड़िया पड़ाओ समस्त लोकेरे एक सौ पाँच अनुवाद। संन्यास के अंत में उनके गुरु चैतन्यानंद भारती ने उन्हें आदेश दिया, वेदांत सूत्र और अन्यों को इसकी शिक्षा दो। शंग्न विवक्त शतशंडल कांग्र मटन जानतिग्रांटिच श्री कृच छब्रिद शून्य शून्य सात परम विरक्त तेन परम पनिदित काय भने आश्रयाचे sri krishna चरित एक सौ छह अनुवाद। स्वरूप दामोदर परम विरक्त तथा महान पंडित थे। उन्होंने आत्मा तथा मनस पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान sri krishna की शरण ग्रहण की। निकिट कुछ सचिव अंडे उ कांग्रेटन उनादर कबनिन टशमन्नांज थंटन शून्य शून्य एक निश्चिंते कृष्ण भजिब एड़ त कारणे उन्मादे करिल तेन संन्यास ग्रहणे एक सौ सात अनुवाद। वे बिना किसी उपद्रव के sri krishna की पूजा करने के लिए अत्यंत उत्सुक रहते थे, इसीलिए प्रायः उन्मावस्था में उन्होंने संन्यास स्वीकार कर लिया। जनलांस कबनीना शिशामृज जाम्भेकश आठ यांग शे नामिल माम टेल अक्ष शून्य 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 संन्यास करीला शिखा सूत्र त्याग रूप ग्रोपट नानिल नाम हैल स्वरूप एक सौ आठ अनुवाद। संन्यास ग्रहण करने के बाद पुरुषोत्तम आचार्य ने नियमानुसार अपनी चोटी तथा जनेऊ तो त्याग दिए, किंतु उन्होंने गेरुआ वस्त्र नहीं स्वीकार किया।
उन्होंने संन्यासी पदवी भी नहीं स्वीकार की, अपितु नैष्ठिक ब्रह्मचारी बने रहे। तात्पर्य संन्यास आश्रम के विधि विधान होते हैं। मनुष्य को आठ प्रकार के श्राद्ध करने पड़ते हैं। उसे अपने पुरखों का तर्पण करना पड़ता है और विरजा होग यज्ञ करना होता है। फिर उसे शिखा कटानी पड़ती है और जनेऊ भी त्याग देना पड़ता है। संन्यास ग्रहण करने के ये प्रारंभिक कृत्य हैं। स्वरूप दामोदर ने इन सबको स्वीकार कर लिया, किंतु पुरुषोत्तम आचार्य ने गेरुआ वस्त्र, संन्यासी नाम या दंड स्वीकार नहीं किया, इसलिए वे अपना ब्रह्मचारी नाम ही रखे रहे। वास्तव में पुरुषोत्तम आचार्य ने विधिवत संन्यास नहीं लिया, अपितु उन्होंने सांसारिक जीवन से विरक्ति ले ली थी। वे संन्यास आश्रम की औपचारिकता से अपनी शांति भंग नहीं करना चाहते थे। वे शांत भाव से श्री कृष्ण की पूजा करना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने मन और आत्मा से संन्यास ग्रहण कर लिया, किंतु उसके दिखावे में नहीं पड़े। विरक्ति का अर्थ ही है कुछ न करके एकमात्र पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण की सेवा करना। जब कोई व्यक्ति इस पद पर भगवान को प्रसन्न करने का प्रयास करता है तो वह संन्यासी तथा योगी दोनों होता है। इसकी पुष्टि bhagavad gita 6.1 में की गई है। श्री भगवान उवाच अनश्रितः कर्मफल कार्य कर्म करोति यह स संन्यासी च योगी च न निराग्निचाक्रिय। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान ने कहा, जो अपने कर्मफल से विरक्त है और जो नियत कर्म करता है वह संन्यासी है और वास्तविक योगी है, न कि वह जो न तो अग्नि जलाता है और न कोई कर्म करता है। सात कजी जांखांशी जाडना नौनाम पटल जाम्बी फिटन कुछ टंत आनन विहटल शून्य शून्य सात गुरु ठाजी आज्ञा मागी। आइला नीलाचले रात्रि दिने कृष्ण प्रेम आनंद बिहल्ले 109 अनुवाद अपने संन्यास गुरु से आज्ञा लेकर स्वरूप दामोदर नीलाचल गए और वहां उन्होंने श्री chaitanya mahaprabhu की शरण ग्रहण की। फिर वे अहनिश कृष्ण के प्रेम में आनंद विह्वल होकर भगवान की प्रेममयी सेवा में दिव्य रस का आस्वादन करने लगे। शौडिडांजवशी वांकनांशी काटता मदन निर्कटन वर्टिस टलाक जव नांशी झाटन शून्य पाँच शून्य शून्य पांडित्य रवधि वाक्य नाही कारो सने निर्ज में रहिए लोक सब नाही जाते। 110 अनुवाद स्वरूप दामोदर पांडित्य की पराकाष्ठा थे, किंतु वे किसी से एक शब्द भी नहीं बोलते थे। वे निर्जन स्थान में रहते थे और कोई यह नहीं जान सका कि वे कहाँ थे। कुकवम ओर त्वडा टह और दशम कशे मायनजाट बिडीग चक्ष शून्य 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 कृष्ण रस तत्ववेत्ता देह प्रेम रूप साक्षात महाप्रभुर द्वितीय स्वरूप 111 अनुवाद श्री स्वरूप दामोदर साक्षात प्रेम स्वरूप थे और कृष्ण रस के ज्ञान को पूर्णतया जानने वाले थे। वे श्री chaitanya mahaprabhu के द्वितीय विस्तार के प्रत्यक्ष प्रतिनिधि रूप थे। थंग दचांग श्रोंक एक शदु शॉटन जाहन अक्षंत्रिकनी टिकटल थशोटिच थंडू झटन शून्य शून्य चार ग्रंथ श्लोक गीत के प्रभु पाशे आने। स्वरूप परीक्षा कैले पाचे प्रभु शुने 112 अनुवाद यदि कोई पुस्तक लिखता, एलोक तथा गीत बनाता और उन्हें श्री chaitanya mahaprabhu के समक्ष सुनाना चाहता तो सर्वप्रथम स्वरूप दामोदर उनकी परीक्षा करते और फिर शुद्ध रूप में उसे महाप्रभु के सामने रखते। केवल तभी श्री chaitanya mahaprabhu सुनने के लिए राजी होते। छच्छी भिक्षांत विकक जांग ब्रजान छाम खनिटिच ना दथैधव चिल्ब ओएलांस शून्य शून्य सात भक्ति सिद्धांत विरुद्ध आर रसाभास शुनिते ना है प्रभुर चित्ते उल्लास 113 अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu कभी भी भक्ति के सिद्धांतों के विरुद्ध पुस्तकें या श्लोक नहीं सुनना चाहते थे। वे रसाभास अर्थात दिव्य रसों का अतिक्रमण भी नहीं सुनना चाहते थे। तात्पर्य भक्ति सिद्धांत विरुद्ध उस सिद्धांत का निर्देश करता है जो विविधता में एकता के सिद्धांत का विरुद्ध हो और यह सिद्धांत अचिंत्य भेदाभेद तत्व अर्थात एक साथ ऐक्य एवं भिन्नता के रूप में जाना जाता है, जबकि रसाभास वह है जो कुछ दिव्य सर जैसा प्रतीत होता है, किंतु वास्तव में ऐसा होता नहीं है। शुद्ध वैष्णवों को भक्ति विरुद्ध की इन दोनों बातों से बचना चाहिए। ये गलत धारणाएं मायावाद दर्शन के समानांतर चलती हैं। जो कोई मायावाद दर्शन में लगा रहता है वह धीरे धीरे भक्ति पद से नीचे गिर जाता है। रसों के अतिक्रमण रसाभास द्वारा मनुष्य अंततोगत्वा ग्राकृत सहजिया बन जाता है और हर बात को सस्ती मानने लगता है। वह बाउल संप्रदाय का सदस्य भी बन सकता है और क्रमशः भौतिक कार्यकलापों के प्रति आकृष्ट हो सकता है। इसीलिए श्री chaitanya mahaprabhu ने भक्ति सिद्धांत विरुद्ध तथा रसाभास से बचने की सलाह दी है। इस तरह भक्त शुद्ध बना रह सकता है और पतन से बच सकता है। हर एक प्राणी को भक्ति सिद्धांत विरुद्ध तथा रसाभास से दूर रहने की चेष्टा करनी चाहिए। वाव अक्षजांतिश कटक्ष तीक्ष्णे सक झुय गनी थैट कबन न लवण शून्य शून्य आठ। अतएव स्वरूप आगे करे परीक्षण। शुद्ध है ग्रदि प्रभुरे करा न श्रवण 114 अनुवाद स्वरूप दामोदर गोस्वामी सारे साहित्य का परीक्षण ये जानने के लिए करते थे कि उनके निष्कर्ष सही हैं या नहीं। केवल तभी वे उसे श्री chaitanya mahaprabhu को सुनाए जाने की अनुमति देते थे। तात्पर्य श्री भक्तिसिद्धांत सरस्वती ठाकुर कहते हैं कि यदि कोई वस्तु से भक्ति संपन्न करने में बाधा आती हो तो उसे अशुद्ध समझनी चाहिए। भगवान के शुद्ध भक्त अशुद्ध सिद्धांतों को स्वीकार नहीं करते। अशुद्ध भक्त ही रसाभास तथा भक्ति मार्ग के विरुद्ध अन्य सिद्धांतों को मानते हैं। ऐसे अशुद्ध सिद्धांतों के अनुयायी कभी भी शुद्ध भक्त नहीं माने जाते। रसाभास मार्ग का अनुसरण करने वाले अनेक दल हैं, जिनके अनुयायी कभी कभी सामान्य व्यक्तियों द्वारा पूज्य माने जाते हैं। जो लोग रसाभास तथा भक्ति सिद्धांत विरुद्ध सिद्धांतों को ग्रहण करते हैं, उन्हें श्री chaitanya mahaprabhu के भक्त कभी नहीं माने जा सकते। स्वरूप दामोदर गोस्वामी ने कभी भी ऐसे अनुयायियों को गौड़ीय वैष्णव की मान्यता नहीं प्रदान की, नहीं उन्हें कभी परम भगवान श्री chaitanya mahaprabhu से मिलने तक दिया। विष्टांशडी छडीना आन ली शीच भानवित आचिन शीटिच कबनो न शैद्युतान क शून्य पाँच शून्य आठ विद्यापति चंडीदास श्री गीत गोविंद एक तीन गीते करा न प्रभुर आनंद 115। अनुवाद श्री स्वरूप दामोदर विद्यापति तथा चंडीदास के गीत तथा जयदेव गोस्वामी कृत श्री गीत गोविंद पढ़ा करते थे। वे इन गीतों को गाकर श्री chaitanya mahaprabhu को अत्यंत आनंदित किया करते थे। भमीद छठ शैक्वद मम शीत नुरुज जी छाटभानव मभ जांग नांशी भशे बची शून्य पाँच सात सरीते गंधर्व सम शास्त्रे बृहस्पति दामोदर समार नाही महामती 116 अनुवाद स्वरूप दामोदर गंधर्वों के तुल्य दक्ष गायक थे और शास्त्र चर्चा में वे देवताओं के पुरोहित बृहस्पति के समान थे। अतएव यह निष्कर्ष निकलता है कि स्वरूप दामोदर जैसा कोई अन्य महापुरुष नहीं था। तात्पर्य स्वरूप दामोदर गोस्वामी संगीत तथा वैदिक शास्त्रों में अत्यंत निपुण थे।
श्री chaitanya mahaprabhu उन्हें उनके पठक गायन तथा संगीत निपुणता के कारण दामोदर कहा करते थे। ये दामोदर नाम श्री chaitanya mahaprabhu का दिया हुआ था, जिसे उन्होंने अपने संन्यास गुरु द्वारा दिए गए नाम के साथ जोड़ लिया था। इसीलिए वे स्वरूप दामोदर या दामोदर स्वरूप कहलाते थे। उन्होंने संगीत दामोदर नामक संगीत ग्रंथ की रचना की। झाटेगच निजांत नयत शदबष्टिशडम खीवाजाई छक्का भैटनन इस शौगे अबन शून्य शून्य पाँच एक अध्ययत नित्यानंदे परम प्रियतम श्रीवासादि भक्त गणे है प्राण सम एक सौ सत्रह अनुवाद श्री स्वरूप दामोदर अध्ययत आचार्य तथा नित्यानंद प्रभु को परम प्रिय थे और वे श्रीवास ठाकुर आदि सभी भक्तजनों के प्राणों के तुल्य थे। झंडे पांटमान जानशी ए सात व नौ ऐशला छत्तन शदीवा टशरिक शफिच लॉगिना शून्य पाँच सात शून्य सेडई दामोदर आसी दंडवत हैला चरणे पड़िया शैलोक परिते लागला एक सौ अठारह अनुवाद वही स्वरूप दामोदर जगन्नाथपुरी आकर श्री chaitanya mahaprabhu के चरण कमलों पर गिर पड़े और नमस्कार करने के बाद उन्होंने एक श्लोक सुनाया। टनाकुनिच थैया विशेष्या पथीनी नशांतमानग्रा शमाश्छांज विवान्या जमहगमा छिडानशिटिडान्नांस्या संश्रितगी विटनांसा ममच जमा मानशूर्य मर्यांग्रा शी एडना नद्गमा मित छव एन्ना दुग्मानमनरोछ्या शून्य शून्य सात हेलो धुनित खेदा विशद्या प्रोन्मिल दामोदया शाम्य छार्तस देरा जिवैतार पाइदोन्मादय शश्रद्धक्ति विनोदया समदया माधुर्य मर्ग्राद्या श्री चैतन्य दया निध तव दया भूयाद मदोदया एक सौ उन्नीस। अनुवाद, हे कृपा के सागर श्री chaitanya mahaprabhu, आपकी शुभ कृपा जागृत हो, जो सभी प्रकार के भौतिक दुखों को आसानी से भगाने वाली है। आपकी कृपा से हर वस्तु शुद्ध तथा आनंदमय बन जाती है। निस्संदेह आपकी कृपा दिव्य आनंद को जगाती है और भौतिक सुख को आच्छादित कर देती है। आपकी शुभ कृपा से विभिन्न शास्त्रों के मतभेद विनष्ट हो जाते हैं। आपकी शुभ कृपा दिव्य रसों को उंडेलती है, जिससे हृदय आनंद मग्न हो जाता है। आपकी हर्ष से युक्त कृपा सदैव भक्ति को उद्दीप्त करती है और माधुर्य प्रेम को महिमान्वित करती है। आपकी अहेतु की कृपा मेरे हृदय में दिव्य आनंद को जागृत करे। तात्पर्य यह महत्वपूर्ण श्लोक श्री चैतन्य चंद्रोदय नाटक आठ दशमलव एक शून्य का है, जिसमें महाप्रभु की अहेतु की कृपा का वर्णन किया गया है। श्री भक्तिसिद्धांत सरस्वती ठाकुर बतलाते हैं कि सर्वाधिक वदान्य पुरुषोत्तम भगवान श्री chaitanya mahaprabhu बद्धजीव को तीन प्रकार से अपनी अहेतु की कृपा वितरित करते हैं। भौतिक जगत में हर प्राणी इसलिए खिन्न रहता है क्योंकि उसे अभाव सदैव सताता रहता है। वह अपने अस्तित्व को टिकाए रखने के लिए महान संघर्ष करता है और इस जगत से अधिकाधिक आनंद निचोड़कर अपनी कष्टप्रद स्थिति को न्यूनतम बनाने का प्रयास करता है। किंतु जीव को अपने इस प्रयास में कभी भी सफलता प्राप्त नहीं होती। कभी कभी कष्टमय स्थिति में रहते हुए वह पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान की कृपा की आकांक्षा करता है, जो भौतिकतावादी लोगों को मिलना अत्यंत कठिन है। जब मनुष्य भगवान की कृपा से कृष्ण भावना भावित हो जाता है, तब भगवान के चरण कमलों की सुगंध का विस्तार होता है और इस तरह भौतिकतावादी व्यक्ति को उसके कष्ट से छुटकारा मिल जाता है।
वस्तुतः भगवान के चरण कमलों से दिव्य संबंध होने से उसका मन निर्मल हो जाता है। ऐसे अवसर पर उसे भगवान की प्रेमाभक्ति का प्रकाश प्राप्त होता है। शास्त्र अनेक प्रकार के हैं और उन्हें पढ़ने से मनुष्य कभी कभी उलझन में पड़ जाता है, किंतु जब मनुष्य को भगवान की कृपा प्राप्त हो जाती है तब उसका संशय दूर हो जाता है। न केवल शास्त्र संबंधी भेदभाव दूर हो जाता है, अपितु एक प्रकार का दिव्य आनंद उत्पन्न होता है। इस तरह मनुष्य पूर्णतया संतुष्ट हो जाता है। भगवान दिव्य प्रेमाभक्ति बद्धजीव को भगवान के चरण कमलों की सेवा में निरंतर लगाए रखती है। ऐसी भाग्यशाली लगन से कृष्ण के प्रति दिव्य प्रेम बढ़ जाता है। इस तरह मनुष्य की स्थिति निर्मल हो जाती है और दिव्य आनंद के साथ ही उसका आत्मा हर्ष से पूरित हो जाता है। इस तरह भक्त के हृदय में भगवान कृष्ण की अहेतु की कृपा व्यक्त होती है। ऐसी दशा में भौतिक आवश्यकताएं मिट जाती हैं। भौतिक इच्छाओं के साथ सदैव रहने वाला क्लेश भी मिट जाता है। भगवान की कृपा से वह दिव्य पद तक ऊपर उठ जाता है और तब उसमें वैकुंठ लोक के दिव्य रस प्रकट होते हैं। तब मनुष्य की भक्ति दृढ़ होती है और वह दृढ़ संकल्प के साथ भगवान की दिव्य प्रेमा भक्ति में लगता है। ये सब मिलकर भक्त के हृदय में कृष्ण प्रेम को जागृत करते हैं। प्रारंभ में बद्धजीव कृष्ण भावना से विहीन होता है और भौतिक कार्यकलापों से सदैव खिन्न रहता है। बाद में शुद्ध भक्तों की संगति से वह परम सत्य को जानने के लिए उत्सुक हो उठता है। इस तरह वह भगवान की दिव्य सेवा करने लगता है। फिर भगवान की कृपा से सारी भ्रांतियां दूर हो जाती हैं और हृदय सारे भौतिक मल से निर्मल हो जाता है। तभी दिव्य आनंद जागृत होता है। भगवान की कृपा से ही मनुष्य भक्ति के महत्व को पूरी तरह समझ जाता है। जब मनुष्य भगवान की लीलाओं को सर्वत्र देखता है तो उसे दिव्य आनंद की स्थायी रूप से प्राप्ति होती है। ऐसे भक्त की सारी भौतिक इच्छाएं नष्ट हो जाती हैं और वह संसार भर में भगवान की महिमा का प्रचार करता है। ये कृष्ण भावना भावित कर्म उसे भौतिक कर्मों तथा मुक्ति की इच्छा से विलग करते हैं, क्योंकि पग पग पर भक्त अपने आप को पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान से संबंधित अनुभव करता है। ऐसा भक्त कभी कभी गृहस्थ जीवन में ही क्यों न फंसा हो, भक्ति में लगे रहने के कारण वह भौतिक जगत से अछूता रहता है। अतएव सुखी तथा मुक्त बनने के लिए हर एक को सलाह दी जाती है कि वह भक्ति की शरण ले। फनकीडिग बशतिंदु एकल जान निशनन पुंदे झटन टटमान ट्विटन लेन सदचन शून्य चार शून्य उठाज महाप्रभु कैल आलिडन दुई जने प्रेमावेशे हेल अचेतन 120 अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने स्वरूप दामोदर को उनके पैरों पर खड़ा कर उनका आलिंगन किया। वे दोनों ही प्रेमावेश में अचेत हो गए। कच रिटन पुरे ऊन खिम यटय ऐना ऊव बशतंडु डाट्य कष्टिड नाशिना शून्य चार पाँच शून्य कत अशने दुई जने स्थिर ग्रबे हेला। तबे महाप्रभु तौरे कहीं ते लागला 121 अनुवाद जब दोनों ने धैर्य धारण किया तो श्री chaitanya mahaprabhu कहने लगे, ओदी टन जांजित जांजित अत्तचटशिन जान ऐशन जकट एन छुंदे टनव शौशेल शून्य चार नौ तुंगी रेया सिबे आजी स्वप्ने ते देखिल भाल हेल अश ग्रेन दुड नेत्र पाइल 122 अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने कहा, मैंने सपने में देखा कि तुम आ रहे हो, अतएव यह अत्यंत शुभ है।
मैं तो अंधे व्यक्ति के समान था, किंतु तुम्हारे आने से मुझे फिर से दृष्टि मिल गई है। अक्षकटय थंडु त्यांतरिन जशवांश डाम्हा छाजी झनाब टिशनु कबनिनु शंभान शून्य चार सात स्वरूप कहे, प्रभु मोर्क्षम अपराध तोमा छाड़ी अन्यत्र गेनु करिनु प्रमाद 123 अनुवाद स्वरूप ने कहा, हे प्रभु, कृपया आप मेरा अपराध क्षमा करें। मैंने अन्यत्र जाने के लिए आपका संग छोड़ दिया था और यही मेरी सबसे बड़ी भूल थी। डांगा छतंत्यांत नांडी थेपटलना छात्रा छाड़ी शांत्री भूची टिशनु खना टहने शून्य दो आठ तोमार चरणे मोर नाही प्रेमलेश तोमा छाड़ी पापी मुजी गेनु अन्य देश 124। अनुवाद, हे प्रभु, आपके चरण कमलों के प्रति मेरा रंचमात्र भी प्रेम नहीं है। यदि ऐसा होता तो मैं दूसरे देश क्यों जाता? अतएव मैं सबसे बड़ा पापी व्यक्ति हूँ। भूची एछाम्बा शानफिन जरिभी त्यांट ना छाफिना कुशाशाज भंटन वानी छतनटने जानी ना शून्य चार सात मुजी तोमा छाड़ील तुमी मोरे ना छाड़ीला कृपा पाश गले बांधी चरने आनीला 125 अनुवाद, मैंने तो आपका साथ छोड़ दिया, किंतु आपने मुझे नहीं छोड़ा। आपने अपनी कृपारूपी रस्सी से मेरे गले को बांधकर पुनः मुझे अपने चरण कमलों पर वापस ला दिया है। उटय चक्ष ट्रेन निछंडितन छमन कम निवानन अथंडु तेकल तथा तानश्न शून्य दो सात तबे स्वरूप कैल निताइर चरण वंदन। नित्यानंद प्रभु कैल प्रेम आलिड्रन 126 अनुवाद तब स्वरूप दामोदर ने नित्यानंद प्रभु के चरण कमलों की वंदना की और नित्यानंद प्रभु ने प्रेमवश उनका आलिंगन किया। झाने का न त मुकुंद बंक्षत्र जावच्छोभ जवा जटल गशा ट्यांश कमल शिलन शून्य तीन एक जगदानंद मुकुंद षड्भू सार्वभौम सबा सरदेश रथा प्रोज्ञ करिल मिलन 127 अनुवाद नित्यानंद प्रभु की वंदना करने के बाद स्वरूप दामोदर जगदानंद मुकुंद शंकर तथा सार्वभौम से यथायोग्य रीति से मिले। रबाना न शुरोत टैंकल छतनवन सम शूत्री टोमाची डींट्य सकल था तानमिशन बीस परमानंद पुरीर कैल चरण वंदन। पुरी गोसाजी तारे कैल प्रेम आलिड्रन 128 अनुवाद स्वरूप दामोदर ने परमानंदपुरी के चरण कमलों की भी वंदना की और परमानंदपुरी ने उल्टकर प्रेमतश उनका आलिंगन किया। भशंतडु एल डांट्य निधटच वाजांघन झालानी शजियुरी लांशी पिनक किक शून्य चार दो सात महाप्रभु दिल तारे निभुते वासा घर जलादि परिचमत्रा लागी दिल एक किड्डर 129। अनुवाद तब श्री chaitanya mahaprabhu ने स्वरूप दामोदर को एक एकांत निवास स्थान दे दिया और एक सेवक से कहा कि वह उन्हें पानी तथा अन्य आवश्यक वस्तुएं देता रहे। जाम्ब एन मामवेछोश आपी छलछ जटिम वजिशगो जानछिन गशथंडु को कशा वटच शून्य सात शून्य आठ दिन सार्वभौम आदि भक्त सड़े वसिया आचेन महाप्रभु कृष्ण कथा रड्ढे 130 अनुवाद अगले दिन श्री chaitanya mahaprabhu सार्वभौम भट्टाचार्य इत्यादि भक्तों के साथ बैठकर कृष्ण लीलाओं की चर्चाएं करते रहे।
इनकांटन शोविल त ऐशल जाम्भन एचार वचकृष्णी कटश विनमग्व सात सौ पचास हैन काले गोविंदे हेल आगमन। दंडवत करी कहे विनय बवचनन 131 अनुवाद। उसी समय गोविंद वहां आ गए। उन्होंने प्रणाम करने के बाद विनीत होकर इस प्रकार कहा। रैशवृशन शूरीत छुछा टिनोविंस टिमरांस बांध शुत्री एभांगाचित जांजंग्र अडिनु एछाम्भा छन शून्य सात नौ। ईश्वरपुरी भरित्य गोविंद मोर नाम पुरी गोसाजिर आज्ञाए आइनु तोमार स्थान 132 अनुवाद। मैं ईश्वरपुरी का सेवक हूँ। मेरा नाम गोविंद है। मैं अपने गुरु की आज्ञा का पालन करके यहाँ आया हूँ। विघ्न थाई कांटन टनावानी जांज्य तेकन त्याट कुछ टैडना निकट जद्धी टमविश डीशंट्य शून्य सात सात सिद्ध प्राप्ति काले गोसाजी आज्ञा कैल मोरे। कृष्ण चैतन्य निकटे रही सेव्य ताहारे 133 अनुवाद। सर्वोच्च सिद्धि प्राप्त करने के लिए इस मर्त्यलोक से विदा होने के पूर्व ईश्वरपुरी ने मुझसे कहा कि मुझे श्री chaitanya mahaprabhu के पास जाना चाहिए और उनकी सेवा करनी चाहिए। कांगीशन एम्भिठुन मव चीष्टर शिग्ना थंडू जानचंग्र भुची जाडिनु टडांगान शेटल धांडिश शून्य सात आठ काशीश्वर आसिबेन सब तीरथ देखिया। प्रभु आज्ञाएं मुझी आइनु तोमा पदे धा 134 अनुवाद। काशीश्वर भी सारे तीर्थों का भ्रमण करने के बाद यहाँ आएगा, किंतु मैं तो अपने गुरु की आज्ञानुसार आपके चरण कमलों पर उपस्थित होने के लिए शीघ्र चला आया। जगह कडिन शुरी वृत वांजना कत्त टमाटन कुशा कबनी दगांग्र तीथि शोकी डेना टछामांडव शून्य सात सात गोसाजी कहिल पुरीश्वर वात्सल्य करे मोरे कृपा करी मोर थाजी पाठाइला तुम्हारे 135 अनुवाद। श्री chaitanya mahaprabhu ने उत्तर दिया, मेरे गुरु ईश्वरपुरी मुझ पर सदैव पिता जैसा स्नेह करते थे, इसीलिए उन्होंने अपनी अहेतु की कृपावश तुम्हें यहाँ भेजा है। अच उनी जावचोन थंडुट भरिंडिनी श्रुत्री भामाची भरिछत तमव कैंटई उ ग्रांशन शून्य सात सात एच शून्य सार्वभौम प्रभुरे पुछिल पुरी गोसाजी शूद्र सेवक काहे त राखिल 136 अनुवाद। ये सुनकर सार्वभौम भट्टाचार्य ने श्री chaitanya mahaprabhu से पूछा, ईश्वरपुरी ने शूद्र को सेवक के रूप में क्यों रखा? तात्पर्य काशीश्वर तथा गोविंद दोनों ही ईश्वरपुरी के सेवक थे। ईश्वरपुरी के तिरोधान के बाद काशीश्वर भारत के समस्त तीर्थों का भ्रमण करने चला गया, किंतु गोविंद अपने गुरु की आज्ञा का पालन करने के लिए तुरंत ही श्री chaitanya mahaprabhu की शरण में चला आया। यद्यपि गोविंद शूद्र कुल में जन्मा था, किंतु ईश्वरपुरी ने उसे दीक्षा दी थी, इसलिए वह निश्चित रूप से ब्राह्मण बन चुका था। यहाँ पर सार्वभौम भट्टाचार्य ने श्री chaitanya mahaprabhu से पूछा कि ईश्वरपुरी ने शूद्र परिवार का शिष्य क्यों बनाया? स्मृति शास्त्र के अनुसार जो वर्णाश्रम संस्थाओं की व्यवस्था के प्रति आदेश देता है, ब्राह्मण निम्न जातियों से शिष्य नहीं बना सकता। दूसरे शब्दों में, एक क्षत्रिय, वैश्य या शूद्र को सेवक नहीं बनाया जा सकता। यदि गुरु ऐसे व्यक्ति को स्वीकार करता है तो वह दूषित हो जाता है। इसलिए सार्वभौम भट्टाचार्य ने पूछा कि ईश्वरपुरी ने शूद्र जाति का सेवक या शिष्य क्यों स्वीकार किया?
इस प्रश्न के उत्तर में श्री chaitanya mahaprabhu ने उत्तर दिया कि उनके गुरु ईश्वरपुरी इतने शक्ति संपन्न थे कि वे भगवान जैसे थे। इस तरह ईश्वरपुरी समस्त जगत के गुरु थे। वे सांसारिक शासन या नियमों से बंध नहीं थे। ईश्वरपुरी जैसा शक्ति संपन्न गुरु जाति पाति का विचार किए बिना किसी को भी अपनी कृपा प्रदान कर सकता है। निष्कर्ष ये है कि शक्ति संचारित गुरु कृष्ण तथा अपने स्वयं के गुरु द्वारा अधिकृत होता है और इसलिए उसे भगवान जैसा ही अच्छा समझा जाना चाहिए। विश्वनाथ चक्रवर्ती का यही मत है, साक्षात धरित्वेन। अधिकृत गुरु हरि अर्थात भगवान तुल्य है। जैसे हरि इच्छानुसार कार्य कर सकते हैं, वैसे शक्ति संचारित गुरु भी स्वतंत्र होता है। जिस तरह हरि सांसारिक नियमों से बंध नहीं होते, उसी प्रकार हरि द्वारा शक्ति से आवेशित गुरु भी बंध नहीं होता। Chaitanya Charitamrita अंत्य लीला सात दशमलव एक एक के अनुसार कृष्ण शक्ति विना नहे तार प्रवर्तन। कृष्ण द्वारा शक्ति से आवेशित गुरु भगवान के नाम की महिमा का प्रसार कर सकता है, क्योंकि उसे भगवान से अधिकार मिला होता है। लौकिक जगत में अपने गुरु से अधिकार प्राप्त व्यक्ति अपने गुरु की ओर से कार्य कर सकता है। इसी प्रकार अपने गुरु के माध्यम से कृष्ण द्वारा शक्ति प्राप्त गुरु को साक्षात भगवान तुल्य मानना चाहिए। साक्षात धरित्वेकना यही अर्थ है। इसीलिए श्री chaitanya mahaprabhu भगवान तथा प्रामाणिक गुरु के कार्यों का वर्णन इस प्रकार करते हैं। थैडु कटच जैथवन श्यशंत बच छरिशुव कुशा मटश त्वन शंतनउ शून्य सात एक प्रभु कहे, ईश्वर है परम स्वतंत्र, ईश्वरे कृपा नहे वेद परतंत्र। एक सौ सैंतीस अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने कहा, भगवान तथा मेरे गुरु ईश्वरपुरी दोनों ही पूर्ण स्वतंत्र हैं। अतएव भगवान तथा ईश्वरपुरी दोनों की कृपा किसी वैदिक नियम के अधीन नहीं है। रैश्वृषात्म कृष्णा झांची कुलानी मा भांदन विम्पवन शतकृच कलनाटछांझटन शून्य सात सात शून्य ईश्वरे कृपा जाति कुलादि ना माने। विदुरे घरे कृष्ण करीला भोजने एक सौ अड़तीस अनुवाद पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृपा जाति पाति के बंधन से सीमित नहीं रहती। यद्यपि विदुर शूद्र थे, किंतु कृष्ण ने उनके घर भोजन किया। ईटलगीक्षका बघामली क्रिकुशीतन दवर्ण छदगा कटन चल जामांतर शून्य शून्य चार सात। स्नेह लेशोपेक्षा मात्र श्री कृष्ण कृपार स्नेहवश हजा करे स्वतंत्र आचार एक सौ उनतालीस अनुवाद भगवान कृष्ण की कृपा एकमात्र स्नेह पर निर्भर है। केवल स्नेह के वशीभूत होकर कृष्ण स्वतंत्र रूप से आचरण करते हैं। तात्पर्य पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण कृपालु हैं, किंतु उनकी कृपा संसारी नियमों के अधीन नहीं है। वे तो केवल स्नेह के अधीन हैं, अन्य किसी के नहीं। भगवान कृष्ण की सेवा दो प्रकार से की जा सकती है, स्नेह से या आदर सम्मान से। जब सेवा स्नेह से की जाती है तब ये भगवान की विशेष कृपा होती है। जब सेवा आदरवश की जाती है तब संदेह रहता है कि कृष्ण की कृपा निहित है अथवा नहीं। यदि कृष्ण की कृपा निहित रहती है तो ये किसी जाति पाति पर निर्भर नहीं रहती। श्री chaitanya mahaprabhu सार्वभौम भट्टाचार्य को बताना चाह रहे थे कि भगवान कृष्ण हर एक के गुरु हैं और वे सांसारिक जाति पाति की परवाह नहीं करते। इसीलिए chaitanya mahaprabhu ने विदुर के घर कृष्ण द्वारा भोजन करने का दृष्टांत रखा, जो जन्म से शूद्र थे। उसी तरह ईश्वरपुरी शक्त्याविष्ट गुरु होने के नाते किसी पर भी कृपा कर सकते थे। इसीलिए उन्होंने गोविंद को अपना सेवक बनाया, यद्यपि वो शूद्र कुल में जन्मा था।
जब गोविंद को दीक्षा दे दी गई तो वह ब्राह्मण बन गया और तब ईश्वरपुरी ने उसे अपना निजी सेवक बना लिया। हरिभक्ति विलास में श्री सनातन गोस्वामी कहते हैं कि यदि प्रामाणिक गुरु किसी को दीक्षा दे दे तो वह तुरंत ब्राह्मण बन जाता है। छद्म गुरु किसी व्यक्ति को ब्राह्मण नहीं बना सकता, जबकि प्रामाणिक गुरु ऐसा कर सकता है। ये शास्त्र का, श्री chaitanya mahaprabhu का तथा समस्त गोस्वामियों का निर्णय है। भर्गना टष्टच टकाची जुन टमुचई जाचवृटन शंत्रभानंत एग्रयांत माम ब्लेवटन शून्य आठ शून्य मर्ग्राडा हेते कोटि सुख स्नेह आचरणे परमानंद है ग्राड़ नाम अवने एक सौ चालीस अनुवाद। फलस्वरूप पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान का साथ स्नेह आचरण मर्यादा आचरण की अपेक्षा लाखों गुना सुख प्रदान करने वाला है। भक्त भगवान का पवित्र नाम सुनकर ही दिव्य आनंद में मग्न हो जाता है। अच्छे नी भानविटंटन ट्रैक जान नित्रन जौविम कबनल थंडुव छतने तन्मंग शून्य आठ शून्य एद बलि गोविंद्रे कैल आलिडन गोविंद करिल प्रभुर चरण वंदन एक सौ इकतालीस अनुवाद। ये कहकर श्री chaitanya mahaprabhu ने गोविंद का आलिंगन किया और गोविंद ने भी महाप्रभु के चरण कमलों की वंदना की। थैडू कटय छशेछाय कबच विछांस सात कन किक थम भानाटम जाम्भाव शून्य आठ नौ प्रभु कहे भट्टाचार्य करा विचार गुरूर किद्दूर है मान्य से आमार एक सौ बयालीस अनुवाद। तब श्री chaitanya mahaprabhu ने सार्वभौम भट्टाचार्य से आगे कहा, आप इस पर विचार करें। गुरु का सेवक मेरे लिए सदैव आदरणीय है। डांशंत आशन टमवा कवना टिच नायुयजांग्र सात का जान मिग्नाटशिन की कबरी छेशांग शून्य आठ सात ताहारे आपन सेवा कराइते नागरुयाए। गुरु आज्ञा दिया छिन कि करी उपाय एक सौ तैंतालीस अनुवाद। अतएव यह उचित नहीं होगा कि गुरु का सेवक मेरी निजी सेवा करे। फिर भी मेरे गुरु ने यह आदेश दिया है तो मैं क्या करूं? तात्पर्य गुरु के सेवक या शिष्य किसी एक दूसरे के गुरु भाई होते हैं, अतः उन्हें एक दूसरे का आदर प्रथु अर्थात स्वामी के रूप में करना चाहिए। किसी को गुरु भाई का अनादर नहीं करना चाहिए। इसीलिए श्री chaitanya mahaprabhu ने सार्वभौम भट्टाचार्य से पूछा कि गोविंद के बारे में क्या किया जाए। गोविंद श्री chaitanya mahaprabhu के गुरु ईश्वरपुरी का निजी सेवक था और अब ईश्वरपुरी ने गोविंद को आज्ञा दी थी कि वह chaitanya mahaprabhu का निजी सेवक बने। अतः प्रश्न था कि ऐसी स्थिति में क्या किया जाए। इसीलिए श्री chaitanya mahaprabhu अपने अनुभवी मित्र सार्वभौम भट्टाचार्य से पूछ रहे थे। उच्च पाँच कट तीन सात कुंजांज्यम शमवलवान सात डॉलर का जांज्य ना नछियटय गांज थंभाम पाँच हजार अठासी। भट्ट कहे, गुरुर आज्ञा है बलवान। गुरु आज्ञा ना लड्डिये शास्त्र जोड़ प्रमाण एक सौ चौवालीस अनुवाद। सार्वभौम भट्टाचार्य ने कहा, गुरु का आदेश अत्यंत बलवान होता है और उसका उल्लंघन नहीं किया जा सकता। यही प्रामाणिक शास्त्रों का आदेश है। मखल ज्ञानांजत्रिछाष्टवने शिधुनिनाम्भोजन छत थंजाशुरिंडलथंज नोजन एक ऊप जांग सात कगा एक शत्विष्ठांग्रनीगा शून्य आठ सात सशुश्रुवान मातरी भार्गवेन पितृनियोगात प्रहतम द्विषद्ब प्रत्यग्रहीद्ग्रज शासन तद आज्ञा गुरुना हाविचारणीया एक सौ पैंतालीस अनुवाद। अपने पिता की आज्ञा पाकर परशुराम ने अपनी माता रेणुका को मार डाला, मानो वो कोई शत्रु रही हो।
भगवान रामचंद्र के छोटे भाई लक्ष्मण ये सुनकर तुरंत अपने बड़े भाई की सेवा में लगकर उनके आदेशों का पालन करने लगे। गुरु की आज्ञा का बिना किसी विचार के पालन किया जाना चाहिए। तात्पर्य ये श्लोक रघुवंश चौदह दशमलव चार छह का है। आगे के श्लोक में सीता के प्रति भगवान रामचंद्र के वचन हैं, जो रामायण अयोध्या कांड बाईस दशमलव नौ से लिए गए हैं। निर्दिष्टांग आतवरांग्रोझा गगमा कानी मशंदान आठ आठ बंगा हश्वश छबुआगा भक्ते विदनेबर चार शून्य आठ सात। निर्विचार गुरोराज्ञा मया कार्त्रा महात्मनः श्रेयो होव भवत्याश मम चैव विशेषतः एक सौ छियालीस अनुवाद। पिता जैसे महान व्यक्ति की आज्ञा का पालन बिना विचारे करना चाहिए, क्योंकि ऐसी आज्ञा हम दोनों का सौभाग्य है, विशेषतया मेरे लिए सौभाग्य है। ऊव गशंथडू डांट वकल जननी कांग जानशन दी अन्न टमांग शिन जधिकांश शून्य आठ एक तबे महाप्रभु तौर कई लड्रीकार आपन श्री अर सेवाय दिल अधिकार एक सौ सैंतालीस अनुवाद। सार्वभौम भट्टाचार्य के ऐसा कहने पर श्री chaitanya mahaprabhu ने गोविंद का आलिंगन किया और उसे अपने शरीर की सेवा करने के लिए लगा लिया। थंडु थिग्न छरिछा कवि जट कट्टर भामन जकन त्वकटवत्त भीविन न कट मगांधोन शून्य आठ सात। प्रभुर प्रिय भरित्य करी सबे करे मान सकल वैष्णवेर गोविंद करे समाधान एक सौ अड़तालीस अनुवाद। सभी व्यक्ति गोविंद को श्री chaitanya mahaprabhu का प्रियतम दास समझकर उसका सम्मान करते थे और गोविंद सारे वैष्णवों की सेवा करता था तथा उनकी आवश्यकताओं का ध्यान रखता था। छय वफ कीनीग्रा ग्रेटर देन नुछे इब्नियन जांघाडे नन्नादे बटर चौविदलत शोगे शून्य आठ प्रतिशत छोट बड़ कीर्तनिया ठुर हरिदास रामाई नंदाई रहे गोविंदे पाश एक सौ उनचास अनुवाद। बड़ा हरिदास तथा छोटा हरिदास दोनों जो गायक कीर्तनीय थे तथा रामाई और नंदाई भी गोविंद के साथ रहते थे। नाविल जद करत थैडुव टमविन शोविल छाशे जीशान्ना यांग्र वर्गनन शून्य सात शून्य गोविंदे सड़े करे प्रभुर सेवन गोविंदे भाग्य सीमा नाग राय वर्णन एक सौ पचास अनुवाद। वे सभी श्री chaitanya mahaprabhu की सेवा करने के लिए गोविंद के साथ रहते थे, अतः कोई भी गोविंद के सौभाग्य का अनुमान नहीं लगा सकता था। आंत फिटन भूकुन एच कहर शेधस आंदिन बन्नानन न छागडी जांचना टछागांत छतमंगंटन शून्य आठ शून्य आठ दिने मुकुंद दत्त कहे प्रभुर स्थाने ब्रह्मानंद भारती आइला तुम्हार दर्शने एक सौ इक्यावन अनुवाद। अगले दिन मुकुंद दत्त ने श्री chaitanya mahaprabhu को सूचन दी, आपके अंडस्को दर्शन हेतु ब्रह्मानंद भारती आए हैं। जोजिम तंज युनी डांट जाननित्य अशादें थेंडू कटच सात कटरूज या छात्र शानोइश शून्य पाँच सात नौ आज्ञा दे गृदी तौरे आनिये अथाय। प्रभु कहे गुरु तेन ग्राब तार थाजी एक सौ बावन अनुवाद। फिर मुकुंद दत्त ने महाप्रभु से पूछा, क्या मैं उन्हें यहाँ ले आऊं? तब श्री chaitanya mahaprabhu ने कहा, ब्रह्मानंद भारती मेरे गुरुतुल्य हैं, अच्छा यही होगा कि मैं उनके पास जाऊं। त्रिवनी भशंथडु छकच बंगे मद फेनी जाडेला वनकौनन न छांगडीव जाएंगे शून्य सात आठ सात। एदबली महाप्रभु भक्तगण सड्डड़े चली आयला ब्रह्मानंद भारती आगे एक सौ तिरपन अनुवाद। ये कहकर श्री chaitanya mahaprabhu तथा उनके भक्तगण ब्रह्मानंद भारती के समक्ष आए। बंकाना त शंबिश्वांटन भूषेमीक्षतन ओआंश दर्थी धंडू हु चार थशौडिना खत पाँच सौ अठासी ब्रह्मानंद परियाछे मृग चर्मांबर ताहा देखी प्रभु दुहक पाइला अंतर एक सौ चौवन अनुवाद। जब श्री chaitanya mahaprabhu तथा उनके भक्त उनके निकट पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वे मृगचर्म पहने थे। ये देखकर श्री chaitanya mahaprabhu अत्यंत दुखी हुए। तात्पर्य ब्रह्मानंद भारती शंकर संप्रदाय के थे। भारती उपाधि शंकर संप्रदाय में दस प्रकार के सन्यासियों की उपाधियों में से एक है। संसार से विरक्त होने वाले व्यक्ति के लिए ये प्रथा बनी हुई है कि वह अपने शरीर को मृगचर्म या वृक्ष की छाल से ढके, ऐसा मनु संहिता का आदेश है। किंतु यदि संसार से विरक्त सन्यासी केवल मृगचर्म पहनता है और आध्यात्मिक प्रगति नहीं करता तो वह मिथ्या सम्मान से भ्रमित होता है। श्री chaitanya mahaprabhu को ब्रह्मानंद भारती द्वारा मृगचर्म पहनना अच्छा नहीं लगा। एतिंगा उ छन टेक टन टम तनानिज शुकुलटव शुर कांज छांगडी टशोमालजी शून्य पाँच सात सात देखिया त छदरा कई ग्रेन देखे नाजी। मुकुंदेरे पूछे कहाँ भारती गोसाजी एक सौ पचपन अनुवाद। ब्रह्मानंद भारती को मृगचर्म के वेश में देखकर chaitanya mahaprabhu ने ऐसा बहाना बनाया मानो वे उन्हें नहीं देख रहे हैं। इसके विपरीत उन्होंने मुकुंद दत्त से कहा, मेरे गुरु ब्रह्मानंद भारती कहाँ हैं? मुकुंद कटच अछे जाट तथ्य वित्मान थेचू कट चार टडिच मटशन जूती झटशेग्नान शून्य सात आठ सात मुकुंद कहे सात एड़ आगे देख विद्यमान। प्रभु कहे तह नहन तुम्ही अज्ञान एक सौ छप्पन अनुवाद। मुकुंद दत्त ने उत्तर दिया, ये ब्रह्मानंद भारती आपके समक्ष हैं। महाप्रभु ने कहा, तुम गलत कह रहे हो, ये ब्रह्मानंद भारती नहीं हैं। झाटनाट्य झना कड नानशी टछाम्भा छान डांगरिडी टभीमाई आठ टकटन शवृटवन छांक शून्य सात आठ एक अन्यरे अन्य कह नाही तोमार ज्ञान। भारती गोसाजी केने परिबेन चाम एक सौ सत्तावन। अनुवाद। तुम किसी दूसरे की बात कर रहे होगे, क्योंकि निश्चित रूप से ये ब्रह्मानंद भारती नहीं है। तुम्हें कोई ज्ञान नहीं है। भला ब्रह्मानंद भारती क्यों मृगचर्म पहनने लगे? झौनी बंकाना त कटत शल्ग विराट मांगेर थडेना छांग देशट शून्य आठ शून्य सात शून्य ब्रह्मानंद करे हृदय बेचारे मोर चरमांबर एड़ नाभाए इहारे एक सौ अट्ठावन अनुवाद। जब ब्रह्मानंद भारती ने ये सुना तो उन्होंने सोचा, मेरा मृगचर्म श्री chaitanya mahaprabhu को अच्छा नहीं लग रहा है। छान कटिन मबब एड नानशी शंत्री एमाक्षत्र शशिशांतन भश्यांत मा छत्ती तीन सौ सतहत्तर भाल कहेन चरमांबर दम लागी परी अरमंबर परिधाने संसार ना तरी एक सौ उनसठ अनुवाद। इस तरह अपनी त्रुटि स्वीकार करते हुए ब्रह्मानंद भारती ने सोचा, उन्होंने ठीक ही कहा है, मैं इस मृगचर्म को केवल प्रतिष्ठा के लिए ही धारण करता हूँ। मैं केवल मृगचर्म पहनकर अज्ञान के सागर को पार नहीं कर सकता। जांजी देशटचना शंगीव थे एर्मीशितन थदद विश्वम जानदना झानिग्ना जत शून्य सात शून्य आजी हेते ना परिब एट चर्मांबर। प्रभु बहिर्वास आनाइला जानिया अंतर एक सौ साठ अनुवाद। आज से मैं यह मृगचर्म धारण नहीं करूंगा। जैसे ही ब्रह्मानंद भारती ने यह निश्चय किया, वैसे ही श्री chaitanya mahaprabhu उनके मन की बात जान गए और उन्होंने तुरंत ही सन्यासी के वस्त्र मंगा भेजे।
एमीजव छाफी बंकाना तशैगीन वमन थंडध्रम्भी टेन डांस छतनने वन म शून्य पाँच सात शून्य चार मंबर छाड़ी ब्रह्मानंद परिल वसन। प्रभु आसी कईल तार चरण वंदन एक सौ इकसठ अनुवाद ज्यों ही ब्रह्मानंद भारती ने अपना मृगचर्म त्याग दिया और संन्यासी के वस्त्र पहन लिए, त्यों ही श्री chaitanya mahaprabhu ने आकर उनके चरण कमलों में नमस्कार किया। डांगडी कटच टामभांग जाशांत तिलाक बिशडिटेड शुंशमा कबनिट नची छगम शोच छिल्क शून्य सात नौ। भारती कहे तोमार आचार लोक शिखाइते पुनः ना करिबे नति भय पाठ चित एक सौ बासठ अनुवाद ब्रह्मानंद भारती ने कहा, आप अपने आचरण के द्वारा सामान्य जनता को शिक्षा देते हैं। मैं आपकी इच्छा के विरुद्ध कुछ भी नहीं करूंगा, अन्यथा आप मुझे नमस्कार भी नहीं करेंगे और मेरी उपेक्षा करोगे। मुझे इसी का डर है। जान शिचिक हुंडे तनका हेडफलाइन छाबपनांश अनबंग जरिथी उ जेन शून्य सात सात सांप्रतिक दुर्ब्रह्म यहाँ चलाचल जगन्नाथ अचल बह्य तुमी त सचल एक सौ तिरसठ अनुवाद इस समय मुझे दो ब्रह्म दिख रहे हैं, एक ब्रह्म है भगवान जगन्नाथ जो गतिमान नहीं है और दूसरे ब्रह्म आप हैं जो सचल हैं। भगवान जगन्नाथ पूज्य अर्चाविग्रह हैं और वे अचल ब्रह्म हैं, किंतु आप तो श्री chaitanya mahaprabhu हैं और आप यहाँ वहाँ चलते फिरते रहते हैं। आप दोनों एक ही ब्रह्म अर्थात भौतिक प्रकृति के स्वामी हैं, किंतु आप दो भूमिकाएं निभा रहे हैं, एक सचल की और दूसरी अचल की। इस तरह जगन्नाथपुरी या पुरुषोत्तम में अब दो ब्रह्म निवास कर रहे हैं। जुमी टनोज वन तिडई शून्य गरम्बल वर्ण छुई बटना टेकल जब वाजंडांग्रन शून्य सात आठ तुमी गौर वर्ण तेन श्यामल वर्ण तुर ब्रहो कईल सब जगत तारण एक सौ चौसठ अनुवाद दोनों ब्रह्मों में से आप गोरे रंग के हो और दूसरे ब्रह्मा भगवान जगन्नाथ सांवले हैं, किंतु आप दोनों ही सारे जगत का उद्धार कर रहे हैं। धंडू कटई मछू कडी टांगांग जाम्बबदन जुओ बंग थनकन शी शुक्त्यांत शून्य सात सात प्रभु कहे सत्य कही तुम्हार आगमने दुर्ब्रह्म प्रकटिल श्री पुरुषोत्तम एक सौ पैंसठ अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने उत्तर दिया, वास्तव में सच्ची बात तो यह है कि आपकी उपस्थिति से जगन्नाथपुरी में अब दो ब्रह्म हैं। नकोना ना मांद जोशी जोबनक एल जागन्य वन झनरांश सभिग्नाटशन झपल शून्य सात सात ब्रह्मानंद नाम तुमी गौर ब्रह्म चल शयाम वर्ण जगन्नाथ वसियाछेन अचल एक सौ छियासठ अनुवाद ब्रह्मानंद तथा गौरहरि दोनों ही सचल हैं, किंतु श्याम वर्ण वाले जगन्नाथ हरता से बैठे हैं और अचल हैं। तात्पर्य ब्रह्मानंद भारती यह सिद्ध करना चाहते थे कि भगवान तथा जीव में कोई अंतर नहीं है, किंतु श्री chaitanya mahaprabhu ये सिद्ध करना चाहते थे कि वे तथा ब्रह्मानंद भारती दोनों ही जीव हैं और यद्यपि सारे जीव ब्रह्म हैं, किंतु वे संख्या में अनेक हैं, जबकि भगवान परम ब्रह्म एक हैं। दूसरी ओर ब्रह्मानंद भारती यह भी सिद्ध करना चाहते थे कि जगन्नाथ तथा श्री chaitanya mahaprabhu एक ही भगवान हैं, किंतु अपनी उद्देश्य पूर्ति के लिए श्री chaitanya mahaprabhu सचल प्रतीत होते हैं, जबकि जगन्नाथ अचल हैं, किंतु दोनों एक ही हैं। इस तरह बहुत ही रोचक तर्क चल रहा था। तब ब्रह्मानंद भारती ने अंतिम निर्णय के लिए इस मामले को सार्वभौम भट्टाचार्य को सौंप दिया। छातडी कटय मानवच्छोम मशारिज ईशंत मदन जांगात नागवुका मनछिग्ना शून्य सात एक भारती कहे सार्वभौम मध्यस्था इहार सने आमार न्याय बुझ मन दिया एक सौ सड़सठ। अनुवाद ब्रह्मानंद भारती ने कहा, हे सार्वभौम भट्टाचार्य, आप मेरे तथा श्री chaitanya mahaprabhu के बीच इस तर्क में मध्यस्थ बनो। जानशाह कांग डांट जीव तटक जहानी झौव कांक बनक कांसक शॉटलच वांशोनी शून्य सात सात व्याप्य व्यापक भावे जीव ब्रहो जानी जीव व्याप्य ब्रह्म व्यापक शास्त्रेते वाखानी एक सौ अड़सठ। अनुवाद ब्रह्मानंद भारती ने कहा, जीव स्थानीय है जबकि परम ब्रह्म सर्वव्यापक है। ये शास्त्रों का निर्णय है। तात्पर्य ब्रह्मानंद भारती ने सार्वभौम भट्टाचार्य का ध्यान इसीलिए आकृष्ट किया क्योंकि वे उनसे तर्क का निर्णय कराना चाहते थे। तब उन्होंने कहा कि परब्रह्म सर्वव्यापक है। इसकी पुष्टि भगवान कृष्ण द्वारा bhagavad gita तेरह दशमलव तीन में की गई है। क्षेत्र चापी मां विद्धि सर्वक्षेत्रेशत भारत क्षेत्र क्षेत्र योग्यनिन यज्जयान्न मत्सम। हे भरतवंशी, तुम जान लो कि मैं सभी शरीरों को जानने वाला भी हूँ और इस शरीर को तथा इसके ज्ञाता को जानना ज्ञान है। यही मेरा मत है। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान अपने परमात्मा स्वरूप में सर्वत्र व्याप्त रहते हैं। ब्रह्म संहिता में कहा गया है, अंडातस्थ परमाणुच्यात्रस्थमरी, अपने सर्वव्यापी गुण के कारण भगवान ब्रह्मांड के भीतर तथा ब्रह्मांड के सारे तत्वों के भीतर विद्यमान रहते हैं। यहाँ तक कि वे एक परमाणु के भीतर भी रहते हैं। इस तरह परम भगवान गोविंद सर्वव्यापी हैं। दूसरी ओर सारे जीव अत्यंत लघु हैं। कहा जाता है कि जीव बाल की नोक के दस हजारवें भाग के बराबर है। इसलिए जीव स्थानीय स्थान विशेष में सीमित है। सारे जीव ब्रह्म तेज में स्थित रहते हैं, जो परम भगवान के देह की कांति है। अमचुछांस्टैन जांगांट टिगोथिन हंशंत काभा कांशेकरर धडे उ कांग्रन शून्य सात सात चर्म घुचा कैल आमारे शोधन दोहार व्याप्य व्यापकत्वे एक कारण एक सौ उनहत्तर। अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने मेरा मृगचर्म छुड़ाकर मुझे निर्मल बना दिया है। यह इसका प्रमाण है कि वे सर्वव्यापक तथा सर्वशक्तिमान हैं और मैं उनके अधीन हूँ। तात्पर्य यहाँ पर ब्रह्मानंद भारती यह बतलाना चाहते हैं कि श्री chaitanya mahaprabhu परब्रह्म हैं और वे परब्रह्म के अधीनस्थ ब्रह्म हैं। इसकी पुष्टि वेदों से होती है। नित्यो नित्याना चेतन श्वेतनाना। भगवान ब्रह्म या परम ब्रह्म हैं, अर्थात वे समस्त जीवों में अग्रणी हैं। परम ब्रह्म अर्थात भगवान तथा जीव दोनों व्यक्ति हैं, लेकिन परम ब्रह्म सर्वशक्तिमान हैं, जबकि जीव अधीन हैं। मुवर्ण वटनी टशमांटा वजामफनन्नांजी जन्नान कृष्णब आठ बायडा निरा बांडी शंत्राग्रन चार शून्य एक शून्य सुवर्ण वर्णो हेमाड़ो वराडिशन्नादि संन्यास कृच्छम शांतो निष्ठा शांति परायण एक सौ सत्तर। अनुवाद उनके शरीर का रंग सुनहला है और उनका सारा शरीर पिघले सोने जैसा है। उनके शरीर का अंग प्रत्यंग सुडौल है तथा चंदन से लेप किया हुआ है। संन्यास ग्रहण करके महाप्रभु सदैव संतुलित रहते हैं। वे hare krishna मंत्र के कीर्तन के अपने उद्देश्य में दृढ़ हैं और वे अपने द्वैत निर्णय तथा अपनी शांति में दृढ़ता से स्थित हैं। तात्पर्य यह महाभारत के विष्णु सहस्रनाम स्तोत्र का उद्धरण है।
अंडे जब नाट्यवन देश निर्ताचथत एन्हनो थम्मार छान ली छुटिच झजरन शून्य एक पाँच एट सब नामेर यूं है निजास्पद। अंदनाक्त प्रसाद डोर श्री भुजे अडभद एक सौ इकहत्तर अनुवाद विष्णु सहस्त्र नाम स्तोत्र के श्लोक में उल्लिखित सारे लक्षण श्री chaitanya mahaprabhu के शरीर में प्रकट हैं। उनकी भुजाएं चंदन लेप एवं श्री जगन्नाथ जी पर चढ़े डोरे से सुसज्जित हैं और ये उनके आभूषण रूप कंकण हैं। उछोयों कटच छावडी टरुषी टछागांव छह थैचू कटच ट्य कच टमझे जछा छब शून्य एक नौ भट्टाचार्य कहे, भारती देखी तुम्हार जय। प्रभु कहे, झिड कह सद सत्य है। एक सौ बहत्तर अनुवाद ये सुनकर सार्वभौम भट्टाचार्य ने अपना निर्णय ये कहते हुए सुनाया, हे ब्रह्मानंद भारती, मैं देख रहा हूँ कि आप विजयी हो। इस पर श्री chaitanya mahaprabhu ने तुरंत उत्तर दिया, ब्रह्मानंद भारती ने जो कुछ कहा है उसे मैं स्वीकार करता हूँ, यह मेरे लिए बिल्कुल सही है। और कर खिसा नडाट्यन जूषित्यव शतराजम छातबदी कटज अश नच्छ जना दिशुशय सत्रह। गुरु शिष्य न्याय सत्य शिष्य पराजय। भारती कहे, एहो नहे अन्य हेतु है। एक सौ तिहत्तर अनुवाद इस तरह श्री chaitanya mahaprabhu ने अपने आप को शिष्य और ब्रह्मानंद भारती को अपने गुरु के रूप में स्वीकार किया। तब उन्होंने कहा, ये शिष्य अपने गुरु से तर्क में निश्चय ही हार गया है। ब्रह्मानंद भारती ने तुरंत प्रतिवाद करते हुए कहा, आपकी हार का कारण यह नहीं है, कारण कुछ दूसरा ही है। उछो ठीक शी शांत छरिभी पांच टांगा चछाव जंग धक उंजऊ भी जानशन धनछाव शून्य एक आठ भक्त थाजी हार तुमी ए तोमार स्वभाव आर एक शून्य तुमी आपन प्रभाव। एक सौ चौहत्तर अनुवाद यह आपका स्वाभाविक गुण है कि आप अपने भक्तों के हाथों अपनी पराजय स्वीकार करते हैं। आपकी एक दूसरी भी महिमा है जिसे आप सावधान होकर सुनो। जांजना कबनिनु भुछी एट निवगांकोंग्र कागन आठ डांगांतर थी कुक टंटमा विष्टभान शून्य एक सात आजन्म करिनु मुजी निराकार ध्यान तोमा देखी कृष्ण हेल मोर विद्यमान। एक सौ पचहत्तर अनुवाद मैं जन्म से ही निर्विशेष ब्रह्म का ध्यान करता रहा हूँ, किंतु जब से आपको देखा है मुझे कृष्ण की पूरी पूरी अनुभूति हो गई है। तात्पर्य ब्रह्मानंद भारती ने स्वीकार किया कि जब भी गुरु तथा शिष्य में कोई तर्क होता है तो स्वभावतः गुरु ही विजयी होता है, भले ही शिष्य प्रबल तर्क क्यों न प्रस्तुत करे। दूसरे शब्दों में गुरु के वचन शिष्य के वचनों की अपेक्षा अधिक मान्य हैं। ऐसी परिस्थितियों में श्री ब्रह्मानंद भारती गुरु पद पर होने के कारण श्री चैतन्य पर, जो अपने आप को ब्रह्मानंद भारती का शिष्य मानते थे, विजयी हुए। किंतु ब्रह्मानंद भारती ने तर्क को पलटकर भक्त के पद से स्वीकार किया कि श्री chaitanya mahaprabhu पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण हैं। इसका अर्थ ये हुआ कि महाप्रभु स्वेच्छा से अपने भक्त के प्रति स्नेह के कारण पराजित हुए। वे स्वेच्छा से हारे, क्योंकि भगवान को कोई परास्त नहीं कर सकता। इस संबंध में श्रीमद् भागवत एक दशमलव नौ दशमलव तीन सात में भीष्म के शब्द महत्वपूर्ण हैं। स्वनिगमम पहाय मद्गतिज्ञा घृतम अधिकर्वुग अवश्रुतो रथस्थ धृतचरणो पांच भैयाच्वद गु हरिरिव हंतुमिभन गतोत्तरीय। मेरी इच्छा पूरी करते हुए तथा अपने वचन की परवाह न करते हुए वे रथ से नीचे उतरे, उसका पहिया लिया और तेजी से मेरी ओर दौड़े, जिस तरह सिंह हाथी को मारने जाता है।
यहाँ तक कि वे रास्ते में अपना उत्तरीय वस्त्र भी गिराते गए। कृष्ण ने प्रतिज्ञा की थी कि वे कुरुक्षेत्र के युद्ध में लड़ेंगे नहीं, किंतु कृष्ण की प्रतिज्ञा भंग करने के लिए भीष्म ने अर्जुन पर इतना उग्र आक्रमण किया कि कृष्ण को बाध्य होकर रथ का पहिया उठाकर भीष्म पर आक्रमण करना पड़ा। भगवान ने यह ऐसा दिखाने के लिए किया कि वे भक्त की रक्षा अपनी प्रतिज्ञा की परवाह न करते हुए भी कर रहे हैं। ब्रह्मानंद भारती ने कहा, मैं अपने जीवन के प्रारंभ से निर्विशेष ब्रह्म के साक्षात्कार के प्रति आसक्त था, लेकिन ज्यों ही मैंने आपको देखा त्यों ही मैं भगवान कृष्ण के प्रति अत्यधिक अनुरक्त हो उठा। अतएव श्री chaitanya mahaprabhu स्वयं भगवान कृष्ण हैं। इस तरह ब्रह्मानंद भारती उनके भक्त बन गए। क्रिक नाम रोटद्भूत गटन कुक डाम्बांदक उच्चदश दरकनी जन्म मफुच शून्य एक सात कृष्ण नाम स्पुरे मुखे मने नेत्रे कृष्ण तोमा के तद्गूप देखी हृदय सतृष्ण एक सौ छिहत्तर। अनुवाद ब्रह्मानंद भारती कहते रहे, जब से मैंने आपको देखा है तब से मैं अपने मन में भगवान कृष्ण की उपस्थिति का अनुभव कर रहा हूँ और उन्हें अपनी आंखों के सामने देख रहा हूँ। अब मैं भगवान कृष्ण के पवित्र नाम का कीर्तन करना चाहता हूँ। इसके अतिरिक्त मैं अपने हृदय में आपको कृष्ण मानता हूँ, अतः मैं आपकी सेवा करने के लिए अत्यंत उत्सुक हूँ। विल्मपनल ट्रैकन टेट एल जी जांचनांत हेट तथी टजिंदे छगी डजल जांगात शून्य एक एक बिलमडोल कई ग्रेचे दशा आपनार यहाँ देरित से दशा हल आमार एक सौ सतहत्तर। अनुवाद बिल्वमंगल ठाकुर ने पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के साक्षात्कार के लिए अपनी निर्विशेष अनुभूति त्याग दी। अब मैं देख रहा हूं कि मेरी दशा भी उन्हीं जैसी हो रही है, क्योंकि अब ये बदल चुकी है। तात्पर्य प्रारंभिक जीवन में बिल्वमंगल ठाकुर निर्विशेष अद्वैतवादी थे और वे निर्विशेष ब्रह्मज्योति का ध्यान किया करते थे। बाद में वे भगवान कृष्ण के भक्त बन गए। उनके इस परिवर्तन की व्याख्या अगले श्लोक एक सौ अठहत्तर में दी गई है, जो भक्तिरसामृत सिंधु से उद्धृत है। कभी कभी भक्त क्रमशः निर्विशेष ब्रह्म तथा अंतर्यामी परमात्मा का साक्षात्कार कर लेने के बाद भगवान अर्थात परम पुरुष के साक्षात्कार की अवस्था को प्राप्त करता है। ऐसे भक्त की स्थिति का वर्णन प्रबोधानंद सरस्वती ने Chaitanya Charitamrita पाँच में किया है। कैवल्यम नरकायते त्रिदशपुराकाश पुष्पायते दुर्दांतिध्य कालसर्पपली प्रोत्खात दृश्रायते विश्वपूर्ण सुखायते विधिमहेन्द्रादिश्च कियायते यत्कारुण्यकटाक्षे भगवत्ता व गौरगेव स्तुमः। भक्त को कैवल्य अर्थात ब्रह्मज्योति से एकाकार होना नरक जैसा लगता है। स्वर्गलोक उसे मायाजाल जैसा प्रतीत होता है। योगी इंद्रिय निग्रह के लिए ध्यान धरते हैं, किंतु भक्त को इंद्रियां दंतरहित सर्पों जैसी लगती हैं। भक्त को अपनी इंद्रियों को वश में नहीं करनी पड़ती, क्योंकि उसकी इंद्रियां पहले से भगवान की सेवा में लगी हुई रहती हैं। फलत उसकी इंद्रियों द्वारा सर्पों की तरह कार्य करने की संभावना नहीं रहती। भौतिक अवस्था में इंद्रियां विषधर सर्पों जैसी प्रबल होती हैं, किंतु जब इंद्रियां भगवान सेवा में लग जाती हैं तब वे उस सर्प की तरह रह जाती हैं जिसके दांत तोड़ दिए गए हैं, अतः वे भक्त के लिए खतरनाक नहीं रह जाती। भक्त के लिए सारा जगत वैकुंठ की प्रतिकृति होता है, क्योंकि उसे कोई चिंता नहीं सताती। वह प्रत्येक वस्तु को कृष्ण की समझता है और उसका भोग स्वयं नहीं करना चाहता।
यहाँ तक कि उसे ब्रह्मा या इंद्र के पद की भी इच्छा नहीं होती। वह हर वस्तु को भगवान की सेवा में लगा देने के लिए इच्छुक रहता है। अतएव उसके सामने कोई समस्या ही नहीं उठती। वह अपनी मूल वैधानिक अवस्था में स्थित रहता है। ये तभी संभव है जब उस पर श्री chaitanya mahaprabhu की कृपा दृष्टि हो। Chaitanya Charitamrita में इसी सिद्धांत से संबंधित अनेक श्लोक हैं। धिक्कुर्वती च ब्रह्मयोग विदुषतम गौरचन नुमः Chaitanya Charitamrita छह तावत ब्रह्म कथा विमुक्त पदवी वावन व्यक्ति भवेत् ताव चचापी विश्वकुलत्वमिते नो लोकवेद स्थिति तावछान्विदामित कलकलो नाना बहिवंसु श्री चैतन्य पदाम्बुज प्रियजनो यावत दिग्गोचर चैतन्य चंद्रायरित उन्नीस गौरश्लौर सकल महरत कोटपी में ती कब्वीर्य। Chaitanya Charitamrita साठ भक्त को निर्विशेष ब्रह्म की चर्चा अच्छी नहीं लगती, शास्त्रों के तथाकथित विधान भी उसके लिए व्यर्थ हैं। ऐसे अनेक लोग हैं जो शास्त्रों पर वाद विवाद करते हैं, किंतु भक्त के लिए आसी चर्चाएं मात्र कानफाड़ू शोर के समान हैं। श्री chaitanya mahaprabhu के प्रभाव से ये सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। जडबच वियोशी शशेक्षाजा आठ आनन शून्य मिशंशन नकशैकरा चार अंटन टिकनांशी वश्य एक षट्टैन शांजी कूछा ट्वॉश वशु विदेन शून्य एक शून्य अट्ठैत वीथि पथिकै रूपास्या स्वानंद सिंहासन लब्ध दीक्षा शठेय केनापि बये हठेय दासी कृता गोप वधु विटेन एक सौ अठहत्तर। अनुवाद ब्रह्मानंद भारती इस निष्कर्ष पर पहुंचे, यद्यपि मैं अद्वैत मार्ग पर चलने वालों द्वारा पूजित था तथा योग पद्धति द्वारा आत्म साक्षात्कार में दीक्षित था, किंतु गोपियों से परिहास करने वाले एक चतुर बालक ने बलपूर्वक मुझे एक दासी के रूप में परिणत कर दिया है। तात्पर्य ये श्लोक बिल्वमंगल ठाकुर का है। ये भक्तिसारित सिंधु तीन दशमलव एक दशमलव चार चार में आया है। थैडू कटई कुटिक टांगांत भाई टर्तंगाश्य यांडी टनब शन जानशेली क्रिक व्रूमम शून्य एक सात प्रभु कहे कृष्णे तोमार गाढ़ प्रेमा है थराहा नेत्र पड़े ताहा sri krishna स्फुर एक सौ उन्यासी। अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने उत्तर दिया, कृष्ण के प्रति आप में अगाध प्रेम है, अतएव आप जहां भी देखते हैं आपकी कृष्ण चेतना बढ़ती जाती है। उडेहजय कटई ररांशंत मुमझछा कम जांच गनी क्रिच एन मांक्रांजवन शून्य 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 भट्टाचार्य कहे दोहार सुसत्य वचन। आगे वृद्धि कृष्ण then साक्षात दर्शन एक सौ अस्सी। अनुवाद सार्वभौम भट्टाचार्य ने कहा, आप दोनों के कथन सही हैं। कृष्ण अपनी कृपा के माध्यम से साक्षात दर्शन देते हैं। आठ थंबर विना कछु मदर डींक मानिरानकांत डैनशत कुशोटच जग खतगण डैनशांत शून्य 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 प्रेम विना कभू नहे तार साक्षात्कार। इहार कृपाते है दर्शन हनार एक सौ इक्यासी। अनुवाद कृष्ण प्रेम के बिना हम उनका प्रत्यक्ष दर्शन नहीं कर सकते। इसलिए श्री chaitanya mahaprabhu की कृपा से ब्रह्मानंद भारती को भगवान का साक्षात्कार हो सका। तात्पर्य श्री chaitanya mahaprabhu ने कहा, आप ब्रह्मानंद भारती हैं, ऐसा महान भक्त जो भगवान से भावावेश में प्रेम करता है।
अतएव आप सर्वत्र कृष्ण के दर्शन करते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। सार्वभौम भट्टाचार्य ब्रह्मानंद भारती तथा श्री chaitanya mahaprabhu की मध्यस्थता कर रहे थे और उनका निर्णय ये था कि ब्रह्मानंद भारती जैसे महान भक्त कृष्ण की कृपा से ही कृष्ण का दर्शन करते हैं। कृष्ण महान भक्त की दृष्टि के सम्मुख स्वयं स्थित होते हैं। चूंकि ब्रह्मानंद भारती महान भक्त थे, अतएव उन्हें श्री chaitanya mahaprabhu के शरीर में कृष्ण के दर्शन हुए। ब्रह्म संहिता पाँच दशमलव तीन आठ में कहा गया है, प्रेमांशुरित भक्ति विलोचनेन सनतः सदैव हृदयेषु विलोक्यन्ति। यश्याक सुंदरम चित्य गुण स्वरूप गोविंद मादि पुरुष वमः भजामि। मैं उन आदि भगवान गोविंद की पूजा करता हूँ जिनका वे भक्त सदैव दर्शन करते हैं, जिनकी आंखों में प्रेम का अंजन लगा रहता है। वे भक्त के हृदय में स्थित अपने शाश्वत श्याम सुंदर रूप में देखे जाते हैं। थैडू कट विच वी की कच जावच्छोग ओएडी चुची छयथ छे निन संत लखने शून्य शून्य चार प्रभु कहे विष्णु विष्णु की कह सार्वभौम। अति स्तुति है एड़ निंदार लक्षण एक सौ बयासी अनुवाद श्री chaitanya mahaprabhu ने कहा, अरे सार्वभौम भट्टाचार्य, यह आप क्या कह रहे हैं? हे विष्णु, मुझे बचाओ। ऐसी स्तुति निंदा का दूसरा रूप है। तात्पर्य श्री chaitanya mahaprabhu भट्टाचार्य के कथन से कुछ उलझन में पड़ गए, अतएव अपने आप को बचाने के लिए उन्होंने विष्णु के नाम का उच्चारण किया। यहाँ पर महाप्रभु इसकी पुष्टि करते हैं कि यदि किसी की अत्यधिक स्तुति की जाती है तो यह एक प्रकार की निंदा ही है। वे इस प्रकार के अपराधमूलक कथन का प्रतिरोध करते हैं। अचजनी डांगडीप निक्का निज वांगा जाडेना छांगडी टभानमांची थनु निकट बशिना शून्य चार शून्य सात एत बलि भारती रे लजा निज वासा आयला भारती गोसाजी प्रभुर निकटे रहिला एक सौ तिरासी। अनुवाद ये कहकर श्री chaitanya mahaprabhu ब्रह्मानंद भारती को अपने साथ अपने निवास स्थान ले गए। उस क्षण से ब्रह्मानंद भारती महाप्रभु के साथ रहने लगे। जाम्बगछांछय जाम छश्वानाचार्य थैंडू शंटन बशना प्यूट छाजधी मर्व कार्य शून्य शून्य आठ रामभद्राचार्य आर भगवानाचार्य प्रभु पदे रहिला दुहे छाड़ी सर्वकारगर एक सौ चौरासी अनुवाद बाद में रामभद्र आचार्य तथा भगवान आचार्य भी उनके साथ आ गए। वे अपने अपने उत्तरदायित्व को छोड़कर श्री chaitanya mahaprabhu के आश्रय में रहे। कांगियत भीमांडी जाडेना जांस फिटिन जाम कबिगना थेदू जराथीना मिज आंदन दो सौ सात काशीश्वर गोसाई आइला आरदिने सम्मान करिया प्रभु राखीला निज स्थाने एक सौ पिचासी अनुवाद अगले दिन काशीश्वर गोसाई भी आ गए। श्री chaitanya mahaprabhu ने उनका बड़ा सम्मान किया और वे भी उन्हीं के साथ रहने लगे। थेरुटिक नग कवा न केशव सजमन जांटिष्टना छिफ मवकलिये निवावरण शून्य शून्य सात प्रभु के ला करा न ईश्वर दर्शन। आगे लोग भीड़ सब करी। निवारण एक सौ छियासी अनुवाद काशीश्वर महाप्रभु को जगन्नाथ मंदिर के भीतर ले जाया करता था। वो भीड़ में महाप्रभु के आगे आगे रहता और लोगों को दूर रखता, जिससे लोग उनका स्पर्श न कर सकें। शच नर नहीं त्यटच जमुद भिल्व अयच भषधंडुप छक यान ओएनडी इस शून्य शून्य एक व्रत नद नदी ग्रेचे समुद्र मिले। एचे महाप्रभुर भक्त ग्राहा ताहा है एक सौ सतासी अनुवाद जिस तरह सारी नदियां समुद्र में मिलती हैं, उसी तरह देश के सारे भक्त श्री chaitanya mahaprabhu की शरण में आने लगे।
जट जाम्बी शिनीना थंधव थी छवने थंडद कुशा कल्ली जवांग जानतिन मिच जानटिन शून्य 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 सबे आसी मिलिला प्रभुर श्री चरणे। प्रभु कृपा करी सबाई राखिल निज स्थाने एक सौ अठासी। अनुवाद चूंकि सारे भक्त उनकी शरण में आने लगे, अतएव श्री chaitanya mahaprabhu ने उन सब पर कृपा की और उन्हें अपने संरक्षण में रख लिया। अंडे ओ कशनी थेधुव तदैव मिनन देश जई जूटन शथांग्र देचचना ऊतने शून्य शून्य सात एड़त कहिल प्रभुर वैष्णव मिलन। यहाँ गृह शुने पाए चैतन्य चरण एक सौ नवासी। अनुवाद इस तरह मैंने श्री chaitanya mahaprabhu के साथ समस्त वैष्णवों के मिलन का वर्णन किया है। जो भी इस वर्णन को सुनता है वह अंततः उनके चरण कमलों की शरण प्राप्त करता है। लीकश रघुनाथ शंट गांव जाग कैचना एबजिछांगूटकट कुक्षांग शून्य चार शून्य श्री रूप रघुनाथ पदे ग्राडाश। Chaitanya Charitamrita कहे कृष्णदास एक सौ नब्बे। अनुवाद श्री रूप तथा श्री रघुनाथ के चरण कमलों पर प्रार्थना करते हुए तथा सदैव उनकी कृपा की कामना करते हुए तथा उनका अनुगमन करते हुए मैं कृष्णदास उनके चरण चिन्हों पर चलकर श्री Chaitanya Charitamrita का वर्णन कर रहा हूँ। इस प्रकार श्री Chaitanya Charitamrita Madhya Lila के दसवें अध्याय का भक्तिवेदांत तात्पर्य पूर्ण हुआ, जिसमें दक्षिण भारत से जगन्नाथपुरी लौटने पर वैष्णवों से महाप्रभु की भेंट का वर्णन हुआ है।